नमस्कार दोस्तों, कहानियों की श्रृंखला में आज सुनेंगे मालती जोशी जी का लोकप्रिय एवं बहुचर्चित उपन्यास Sahcharini. तो आइए सुनते हैं। अम्मा फुलके लेकर आई और एकदम चिल्ला ही पड़ी, अरे लड़की, तू खाना खा रही है या मजाक कर रही है? अभी पहली ही रोटी खत्म नहीं हुई। क्या करें अम्मा, भूख ही नहीं है, पूनम ने मरी सी आवाज में कहा। तू तो पागल हुई जा रही है एकदम, ऐसे कोई खाना पीना छोड़ देता है भला? अम्मा रोटी जल रही है, मैंने टोका तो अपना बिसूरना बीच में ही छोड़कर अम्मा गैस की ओर लपकी। रोटी जलने की गंध तब तक कमरे में भर चुकी थी, पर उससे मुझे इतनी कोफ्त नहीं हो रही थी जितनी इस घिसे पिटे डायलॉग से। सुबह शाम सुनते सुनते बोर हो चली थी मैं। लगता था जैसे मैं ही कोई राक्षसी हूँ जो बकर बकर खाए जा रही हूँ। इस समय भी मेरी तीसरी रोटी चल रही थी, पर लग रहा था कोई बकासुर आकर पेट में बैठ गया हो। नीलू, तू और लेगी? तवा साफ करते हुए अम्मा ने पूछा। ना, मैंने संक्षिप्त सा उत्तर दिया। वे जैसे इस उत्तर की प्रतीक्षा ही कर रही थीं। खट से गैस बंद की और बेसिन में हाथ धोने लगी। अब रेणु और रवि आएंगे तब उन्हें भी गरम बनाकर देंगी, खफ्त ही तो है। हाथ धोकर अम्मा फिर पूनम के पास आ बैठी और उसके सिर तथा पीठ पर हाथ फेरते हुए बोली, जरा आईने में तो देख, कैसा जरा सा मुंह निकल आया है। इतनी ज्यादा फिक्र नहीं करते बेटा, काम काज वाले आदमी हैं, समय नहीं मिला होगा लिखने का। पूनम कुछ बोली नहीं, रोनी सी शक्ल बनाए प्लेट की ओर देखती रही। नीलू, अब अम्मा मेरी ओर मुखातिब थी। हो सके तो दफ्तर से मेजर साहब के यहाँ एक आध बार फोन कर लेना। अच्छी बात है, कर दूंगी, मैंने तत्परता से उत्तर दिया। लेकिन फोन पर कहूंगी क्या? कहना क्या है, बस मुकुल का अता पता पूछ लेना। कहना बहुत दिनों से पत्र नहीं आया, अम्मा बहुत परेशान है। मुझे हंसी आ गई। ये अम्मा के परेशान होने का फिक्रा भी खूब रहा। मुकुल की बहन क्या इतनी बेवकूफ है? और पंद्रह दिन पहले मुकुल का पत्र आया था, तब दोनों जन यहीं तो बैठे हुए थे। सबके बीच में बैठकर तब पूनम इतना इतराई थी, इतना शर्माई थी कि मेजर साहब भी ठेठ मिलिट्री वाले लहजे में हो हो हंसते रहे थे। मुझे तो वह सब बड़ा फार्सिकल ही लगा था। मेरी चुप्पी और मेरी मुस्कुराहट कुछ और ही अर्थ दे गई।
रहने दो अम्मा, कल छुट्टी है, हम खुद ही हो आएंगे दीदी के यहाँ, पूनम ने बच्चों की तरह ठुनकते हुए कहा। आजकल उसने बोलने का यह नया तरीका सीखा है, मुझे वह जरा अच्छा नहीं लगता। तुम्हारी ननंद का घर है, तुम शौक से जा सकती हो वहां। मुझे फिर फोन करने की जरूरत है या नहीं, इतना बता दो। तुम्हें मालूम है फोन करने मुझे बॉस के कमरे में जाना पड़ता है, मैंने बेजारी से कहा। रहने दीजिए, क्यों तकलीफ करेंगी, पूनम ने जैसे अनुग्रहित किया। अरे वाह, इसमें तकलीफ कैसी, अम्मा ने मीठी झिड़की दी। नीलू, तू फोन कर ही देना बेटा, नहीं तो वो लोग सोचेंगे कि सिर्फ पूनम भर को चिंता है, हम लोगों को जैसे कुछ सरोकार ही नहीं है। नीलू दीदी को जैसी चिंता है सबको मालूम है। क्या मतलब? मैं एकदम फट पड़ी। तुम्हारी तरह हर कोई पोस्टर लगाए घूमता फिरे क्या? प्रश्न पोस्टर का नहीं, चिंता का है, और चिंता वे ही लोग करते हैं जिन्हें कुछ आत्मीयता होती है। मुकुल के बारे में आपके जो विचार हैं मुझे मालूम है। देखो पूनम, मुकुल के लिए मैंने कभी कुछ नहीं कहा। अगर कुछ कहा था तो वह आम पुलिस वालों के बारे में था, और वह भी सगाई से पहले कहा था। बाद में कहने का तो कोई सवाल ही नहीं उठता। लेकिन आम पुलिस वालों के बारे में भी आपकी ऐसी गंदी राय क्यों है? क्या हक पहुंचता है आपको? यह मेरी नहीं, आम राय है, मैंने कहा और बहस समाप्त करने की मुद्रा में उठाई। मेरे स्वर की तिक्तता को शायद अम्मा ने भी पकड़ लिया और पूनम को डांटते हुए बोली, अब चुप भी कर, बस एक बात को ही लेकर बैठ जाएगी। लेकिन वह चुप कहाँ हुई। अपने कमरे में साड़ी बदलते हुए मैं बराबर उसकी भिनभिनाहट सुन रही थी। तैयार होकर जाने से पहले अम्मा के पास गई। तब भी सुना वह कह रही थी, दुनिया में कोई भी प्रोफेशन इनकी नज़रों में अच्छा नहीं, हर आदमी लूज कैरेक्टर वाला। इनसे पूछो अम्मा कि जब ये इतनी विद्वान हैं, इतनी जांच परख वाली हैं, तो फिर धोखा कैसे खा गई? मुझे दरवाजे पर खड़ा देखकर एकदम सकते में आ गई वह। मैंने उसकी ओर ध्यान ही नहीं दिया और अम्मा के हाथों में दो गोलियां पकड़ाते हुए कहा, अम्मा शाम तक ये दोनों गोलियां रेणु को खिला देना, रात भर खांसती रही है। रवि से उसका लंच बॉक्स जरूर मांग लेना, कल की छुट्टी है, परसों सुबह ही उसे याद आएगी। तब इतनी बुरी तरह गंधाता है कि बस। और दोनों के मोजे जरूर पानी में डलवा देना, मैं शाम को आकर धो डालूंगी।
इतना कहकर मैं जाने के लिए मुड़ी और फिर सहसा जैसे कुछ याद आ गया हो। मैंने पलट कर कहा, पूनम, बात तो तुमने ठीक ही कही थी। इतनी जांच परख वाली हूं मैं और मुझे ही जिंदगी इतना बड़ा धोखा दे गई। इसीलिए तो तुम्हारे लिए घर वर देखते समय कुछ ज्यादा ही सोच विचार करना पड़ा। अब तुमने मुझे जो कुछ भी समझा हो, पर बड़ी बहन के नाते हमेशा तुम्हारे कल्याण की ही कामना की है मैंने। Thank you, उसने कहा। उसके स्वर का विद्रूप मुझे तिलमिला गया। उसके बाद उसने जो कुछ कहा वह तो खून सर्द कर देने वाला था। सामने की दीवार को संबोधित करते हुए उसने अस्फुट स्वर में कहा, एक बात निश्चित है दीदी रानी, अगर मेरे साथ कभी इस तरह की कोई दुर्घटना घट भी गई तब भी अपनी लड़ाई में खुद लड़ूंगी, अपमानित होकर घर नहीं लौटूंगी। गुस्से में उफनती हुई मैं सड़क पर आ गई। अम्मा ने शायद दौड़कर उसका मुंह भी बंद किया था, पर मैंने देखा नहीं। मुंह तो उसका मैं भी बंद कर सकती थी, और वह भी केवल एक वाक्य से, क्योंकि मैं किसी के आश्रय में नहीं पल रही थी, बल्कि वे दोनों अम्मा और पूनम मेरे यहाँ टिकी हुई थी। पूनम इस बात से अनभिज्ञ भी नहीं थी। जानती तो वह यह भी होगी कि अम्मा की पेंशन में उसकी पढ़ाई, उसके कपड़े तथा उसके और खर्चे नहीं सिमट सकते, लेकिन वह फिर भी इतनी बड़ी बात मेरे मुंह पर कह गई, तो जैसे उस बहाने मुझे जता गई कि वह मुझसे कितनी नफरत करती है। मेरी सारी शुभकामनाओं का यही प्रतिदान था। उसके लिए लड़का ढूंढते समय मैं कुछ ज्यादा ही जागरूक हो गई थी और तब पता नहीं कैसे उसके मन में यह बात बैठ गई थी कि अपनी गृहस्थी उजड़ जाने के बाद अब दीदी उसे भी सुखी नहीं देख सकती। यहाँ वहां से रिश्ते जुटाने वाले भी उसकी इस धारणा को बढ़ावा देते रहते थे। मुकुल के समय भी यही हुआ। एक तो उसकी पुलिस की नौकरी से मुझे ऐतराज था, फिर मेजर साहब के घर का उन्मुक्त वातावरण भी मुझे रास नहीं आया। एक बार वे आकर पूनम को देख गए थे, उसके बाद लगातार चार पांच बार उन्होंने गाड़ी भेजकर उसे बुलवा भेजा। मुझे यह सब अच्छा नहीं लगा। अम्मा उन लोगों को नाराज भी नहीं करना चाहती थी और पूनम को अकेली भेजते हुए भी डरती थी। फिर बच्चों को साथ कर दिया जाता। रेणु और रवि लौटकर जो कुछ बताते उससे मुझे बड़ी कोफ्त होती। मैंने उन्हें भेजने से इनकार कर दिया। फिर एक दिन मौका पाकर मुकुल से भी स्पष्ट शब्दों में कह दिया कि एक बार सब कुछ ठीक से तय हो जाने दें, तभी इस तरह आना जाना घूमना फिरना अच्छा लगता है, नहीं तो पास पड़ोस में नाते रिश्तेदारों में सौ तरह की बातें होती हैं। मुकुल ने मेरी साफ गोई की प्रशंसा ही की थी, पर पूनम के मतानुसार यह मुकुल का घोर अपमान था।
तब से ही उसने जैसे वैर ठान लिया है। वार करने का एक भी मौका वह नहीं चूकती। आज मुहूर्त ही खराब था। घर से निकलते हुए यह कांड हो गया। अनमनी अवस्था में स्टॉप पर पहुंची, रूट वाली दो बसें सामने से निकल गईं और ध्यान ही नहीं रहा। इस समय बसें तो बहुत रहती हैं, पर बार बार बदलने की, धक्का मुक्की करके चढ़ने उतरने की एनर्जी मुझमें नहीं थी। इसीलिए सीधा टू सीटर किया और दफ्तर पहुंची। वहां अजीब ही नज़ारा था। मालूम हुआ डायरेक्टर साहब की अस्सी वर्षीय माताजी का प्रातःकाल देहावसान हो गया। बारह बजे अंतिम यात्रा निकलने को थी और हर कोई उसमें सम्मिलित होना चाहता था। अंत में तय यह हुआ कि फीमेल स्टाफ अपना शोक प्रदर्शन कल तक के लिए मुलतवी रखे और पुरुषों को जाने दिया जाए। बूढ़ा गणपत हमेशा की तरह ड्यूटी पर रह गया था। देखते ही देखते दफ्तर खाली हो गया। अपने केबिन में मैं अकेली रह गई और हॉल में तीन चार लड़कियां और थीं। मुझे मालूम था काम कोई भी नहीं कर रही हैं। सबकी सब मिस मल्होत्रा की मेज के इर्द गिर्द जमी हुई हैं। पार्टीशन को पार कर उनकी खुसुर फुसुर यहाँ तक सुनाई दे रही थी। बहुत देर तक यह कॉन्फ्रेंस चलती रही और ठीक एक बजे मेरे दरवाजे पर दस्तक हुई। May I come in madam? Yes come in, मैंने कहा और गंभीर मुद्रा बनाकर बैठ गई। यह रोजी थी। सीवियर हेडेक के कारण आधे दिन की छुट्टी मांगने आई थी। बाकायदा एप्लीकेशन लिखकर लाई थी और चेहरा भी लटका लिया था। मुझे गुस्सा आना चाहिए था, पर नहीं आया। मैटनी का प्रोग्राम है? मैंने हंसकर पूछा। पार्डन? वह बुरी तरह झेप गई थी। सबकी एप्लीकेशंस एक साथ ही क्यों नहीं ले आई? एक एक कर आओगी और मेरा दिमाग चाटोगी। ओ madam, you know everything, उसने कहा। चेहरे की मुर्दनी एकदम गायब हो गई और फिर थोड़ी देर में केबिन थैंक यू मैडम के मधुर स्वर से गूंज रहा था। Go and enjoy, we will keep the front, myself and Ganpat, मैंने बड़प्पन जताते हुए कहा। उनकी कृतज्ञता भरी नजरों से मेरे आहत अहम को बड़ी तुष्टि मिल रही थी। थोड़ी ही देर में दफ्तर एकदम सुनसान हो गया। गणपत दो एक बार झांक गया तो मैंने उसे चाय लाने के लिए कह दिया, अपने लिए भी और उसके लिए भी। पर उस सन्नाटे में कप प्लेट की खनखनाहट भी अजीब सी लग उठी। मैं थोड़ा काम करूंगी गणपत, तुम बाहर आराम करो, मैंने उसे आश्वस्त करते हुए कहा तो उसने जैसे राहत की सांस ली। उसके जाते ही मैंने पेन खोला और फाइल खोलकर पुनः बैठ गई। कल ही डायरेक्टर साहब ने घर से स्लिप भेजी थी कि यह केस बहुत विवादास्पद होता जा रहा है, मैं इसे ठीक से स्टडी कर लूं।
मैंने भी सोचा था कि इस शांत वातावरण में मसले की गुत्थियों को अच्छी तरह समझ लूंगी, पर कहाँ। आंखें कागजों पर दौड़ती रहीं, पर एक अक्षर भी दिमाग तक नहीं पहुंचा। गणपत मेज पर स्थानीय अखबार छोड़ गया था। दो निविदा सूचनाएं थीं ऑफिस की। हार कर उन्हें ही देखने लगी, पर आंखें बार बार सिनेमा के आकर्षक विज्ञापनों से टकरा रही थीं। इत्मीनान से बैठकर मैं फिर यही अनुमान लगाने में जुट गई कि दफ्तर से निकलकर कौन कहाँ गया होगा। सभी लड़कियां मैटनी का बहाना बनाकर गई हैं, पर मिसेस सुलाखे सीधे घर गई होंगी। घर पर उनका छह महीने का बच्चा है, पहला पहला बच्चा। उसे रोज सास के पास छोड़कर आते हुए कई बार वह खुद रो देती हैं। मिसेस सक्सेना शायद माँ के यहाँ चली गई होंगी। रोजी और शालिनी जरूर किसी मैटनी शो में बैठ गई होंगी। शर्मा, सावंत और पटेरिया फ्यूनरल के नाम से गए तो हैं, पर वहां एक बार अपनी झलक दिखाकर वे भी खिसक लिए होंगे। इस समय किसी अंग्रेजी पिक्चर का आनंद उठा रहे होंगे। तिवारी जी जरूर बॉस के यहाँ शाम तक भिनभिनाते रहेंगे। जाधव सीधा घर पहुंचा होगा और नई नवेली बीवी को स्कूटर पर बिठाकर सैर को निकल गया होगा। जेमिनी सर्कस का फड़कता विज्ञापन मुझे भी उकसा रहा था। बच्चे कब से पीछे पड़े हुए थे। आज उन्हें ले जाती तो एक सरप्राइज ट्रीट हो जाती। यह बात मन में उठी ही थी कि मुझे अपने ऊपर ही शर्म आने लगी। डायरेक्टर साहब की माताजी तीन चार दिन से बीमार चल रही थी। दफ्तर में सब भुनभुना रहे थे, देखना बुढ़िया ठीक रविवार को मरेगी, अच्छी भली छुट्टी खराब कर जाएगी। सचमुच ही रविवार को वे महाप्रयाण के लिए चुनती तो दफ्तर वाले उन्हें पता नहीं कितना कोसते। आज एक अतिरिक्त छुट्टी दिलाने के लिए सब लोग मृतात्मा को धन्यवाद दे रहे होंगे। सब देख सुनकर मेरे मन में बार बार यही आ रहा था कि हम लोग भावनात्मक रूप से कितने दिवालिया हो गए हैं। मृत्यु जैसी करुण और गंभीर घटना को भी हम छुट्टी के परिप्रेक्ष्य में देखते हैं। मैं स्वयं जो अपने को बहुत सुसंस्कृत समझती हूँ, इससे अलग कहाँ हूँ। चाय लेंगे साहब? गणपत ने आकर मेरी समाधि भंग की। अरे तुम क्यों परेशान हो रहे हो गणपत, आराम करो ना, मैंने उसकी बुजुर्गियत का लिहाज करते हुए कहा। अरे साहब आराम काहे का, ये फोन तो नाक में दम किए है। तब मुझे भान हुआ कि इस बीच फोन बराबर बजता रहा है और बेचारा गणपत दौड़ दौड़ कर उसे अटेंड कर रहा है। साहब की माताजी की मृत्यु का दुखद समाचार देते देते खुद भी बेहाल हो गया है।
वह चाय लेने चला गया तो सोचा, काम तो आज कुछ हुआ नहीं, एक दो घंटे और बैठना है। लगे हाथों मेजर साहब को फोन ही कर लूं। पर फिर सुबह वाली घटना याद हो आई और मन कसैला हो गया। मुझे अपमानित करने के उत्साह में पूनम ने कितनी बड़ी बात कह दी थी। अपनी लड़ाई मैं खुद लड़ूंगी। हूं, दस बारह दिन से मुकुल का पत्र नहीं आया तो इनके होश फाख्ता हो गए। बड़ी सूरमा बनती हैं। मेरे अपने संघर्षों की गाथा भी तो उससे छिपी हुई नहीं है। और वह संघर्ष भी क्या इकहरा था? कौन सी लड़ाई थी जो मैंने नहीं लड़ी? मानसिक स्तर पर, सामाजिक स्तर पर, आर्थिक स्तर पर, और इन सब मुसीबतों से जूझते हुए किसका सहारा था मुझे? कौन आया था मेरी मदद के लिए? जन्मदायी मां भी तो तब अपनी नहीं रह गई थी। और अपमानित होकर घर लौटने की वह बात, क्या कोई शौक से पति का घर छोड़ देता है? माना कि वही घर स्त्री का स्वर्ग है, लेकिन उसके लिए कोई आत्मसम्मान तो दांव पर नहीं लगा देता। और पति जब स्वयं कहे कि वह ऊब गया है, मुक्ति चाहता है, तब भी क्या उसकी देहरी पकड़कर बैठना श्रेयस्कर है? अपने आप को इतना गिराना मेरे लिए संभव नहीं हुआ, और यही शायद मेरा सबसे बड़ा अपराध था। लेकिन एक बात पूनम ने ठीक ही कही थी, इतनी जांच परख करने वाली मैं और इतना बड़ा धोखा खा गई। सचमुच आश्चर्य होता है। सच तो यह है कि वह उम्र ही दूसरी थी, तब इतनी ऊंच नीच कहाँ सोची जाती है। कोई दूसरा अपने लिए सोचता भी है तो बुरा लगता है, जैसा अब पूनम को लगता है। उस दिन जब योगेश ने अचानक पूछ लिया कि नीलम मुझसे शादी करोगी, तो उत्तर देने के लिए मुझे जरा भी विचार नहीं करना पड़ा। उत्तर तो पिछले दो वर्षों से तैयार था, सिर्फ प्रश्न की प्रतीक्षा थी। सिर्फ मैं ही नहीं, अम्मा भी बड़ी बेचैनी से इस प्रश्न की प्रतीक्षा कर रही थी। जब भी योगेश मिलकर जाते, बड़ी आशा से पूछती, क्यों री, कुछ बोला? अपनी निराशा छिपाने के लिए मैं उन्हीं पर बरस पड़ती। तुम्हें तो अम्मा बस एक ही रट लगी रहती है, ढंग की नौकरी तक तो है नहीं बेचारे के पास, यहाँ वहाँ वर्क चार्ज पर काम करते फिर रहे हैं। फिर मैं इंजीनियरों के बेरोजगारी पर एक लंबा सा भाषण दे डालती। मुझे बीच ही में रोककर अम्मा कहती, तो क्या मैं आज ही शादी के लिए थोड़े ही कह रही हूँ, पर कुछ बात तो पता चले। इस बात पर मुझे चुप हो जाना पड़ता, क्योंकि जोर देकर मैं यह नहीं कह पाती थी कि अम्मा तुम चिंता मत करो, बात तो सब पक्की है। ऐसा कहने का कोई भी सूत्र मेरे पास नहीं होता।
नदी किनारे, पार्क में या घर पर ही हम दोनों घंटों बतियाते रहते। राजनीति से लेकर दर्शन शास्त्र तक, साहित्य से लेकर सिनेमा तक सब बातें होती, पर वह ना होती जिसका मुझे इंतजार रहता। तब बन्नू मामा पर कोफ्त होती, अच्छा रोग लगा गए हैं मेरे जी को, न जीने देता है न मरने देता। अम्मा का पता देने की जरूरत ही क्या थी? आपका दोस्त इतने बड़े शहर में कहीं भी रह लेता, खा लेता। पर नहीं साहब, इस पवित्र कार्य के लिए हम ही को चुना गया। और अम्मा भी ऐसी भावुक कि जैसे ही पता चला श्रीमान जी की माँ नहीं है, तो बस सारी ममता एक साथ ही उस पर उड़ेल दी। छह सात महीने मुश्किल से वे रहे होंगे और उन्हें सरकारी नौकरी मिल गई। वे अपनी पोस्टिंग पर चले गए और पड़ोस का वह कमरा खाली हो गया, पर परिचय की डोर टूटी नहीं और मजबूत होती चली गई। मुलाकातों का स्थान अब लंबे पत्रों ने ले लिया था। पत्र भी ऐसे कि लगता सामने बैठकर बात कर रहे हों। मैं उन पत्रों को बार बार पढ़ती, पंक्तियों के बीच छिपे किसी अर्थ को खोजने का निष्फल प्रयास करती और फिर हताश होकर बैठ जाती। मेरी सारी हताशा शेरो शायरी से लैस होकर लौटती डाक से उनके पास पहुंच जाती, पर उनमें भी मैं स्पष्ट रूप से कुछ भी न कह पाती और छटपटा कर रह जाती। इसी बीच दो चार बार वे स्वयं भी आए। नाम मात्र को होटल में कमरा बुक करा लेते, पर दिन भर यहीं जमे रहते। अम्मा जोर शोर से खातिरदारी में जुट जाती और नन्ही पूनम बाजार के चक्कर लगा लगा कर थक जाती। मैं तो उन दिनों अपनी रह ही नहीं जाती थी। एक दो दिन रहकर वे चले जाते और जीवन फिर वैसा ही निस्पंद हो जाता। रोष में भरकर अम्मा बड़बड़ाती, अच्छा घुन्ना लड़का है, ठीक से कुछ बताता भी नहीं। ज्यों-ज्यों दिन बीतते गए, मेरा मन आशा निराशा से उबर कर संदेह की कगार पर आ पहुंचा। अम्मा से बहस करने की सामर्थ्य भी मुझमें न रही और इसीलिए जब एक दिन आंधी की तरह अचानक आकर उन्होंने पूछ लिया, नीलम मुझसे शादी करोगी? तो उत्तर देने में मुझे जरा भी समय न लगा, क्योंकि उत्तर तो तैयार था, प्रश्न की ही प्रतीक्षा थी। मैंने सोचा था चिर प्रतीक्षित इस प्रश्न को सुनकर अम्मा तो खुशी से झूम उठेंगी। खुश तो खैर वे हुई ही, पर फौरन ही व्यवहारिक धरातल पर आ गईं। तो योगेश बेटा, अपने पिताजी का पता लिखवा दो, नीलू के बड़े मामा जी से हम चिट्ठी डलवा देंगे।
ये फौरन हाथ जोड़कर खड़े हो गए। इतनी बात की माफी चाहूंगा अम्मा जी, आप तो जानती हैं हम लोग यूपी के ब्राह्मण हैं, अपनी लीक से जरा सा भी नहीं हटेंगे। घर पर पता चल जाएगा तो हंगामा मच जाएगा। अपनी माँ होती तो पैर पकड़कर मना लेता, पर सौतेली माँ आप तो जानती ही हैं। पर बेटे बाद में तो पता चलेगा ही, बाद में चलता रहे, क्या फर्क पड़ता है। वैसे भी मुझे घर से कभी मोह नहीं रहा, हमेशा के लिए छूट भी जाएगा तो कोई दुख नहीं है। शंका के बादल पल भर में बिला गए। तभी तो बेचारे इतने दिनों तक सोच विचार करते रहे। गांव के लोग वैसे ही दकियानूस होते हैं, लव मैरिज के नाम से ही बिदकते हैं, फिर यह तो अंतरजातीय विवाह था। आनन फानन में सारी तैयारियां हो गईं। बन्नू मामा बड़े खुश थे। बार बार अम्मा से कहते, जीजी टेरीकॉट का एक सूट सिलवा कर दो, मेरी वजह से तुम्हें इतना अच्छा जवाई मिला है और वह भी मुफ्त में। लेकिन बड़े मामा जी कुछ नाराज से लगे। बोले, जीजी हमें इतना मौका तो देती कि हम लड़के का गांव घर देख आते। जवाब मैंने ही दिया, मामा जी गांव घर तो मेरे लिए वर्ज ही है, सो प्रश्न ही नहीं उठता। रही वर की बात तो बन्नू मामा से खुद ही पूछ लीजिए। मामा जी फिर भी खुश नजर नहीं आए। मैंने कहा, निराश क्यों होते हैं, अभी पूनम बैठी है, उसके वक्त खूब चौकसी कीजिएगा, तब मुझे ही धन्यवाद देंगे कि कम से कम चार जोड़ी जूतों की बचत हो गई। कोई खुश हो ना हो, मैं उस समय आनंद के हिंडोले पर झूल रही थी। मेरा सपना सच हो रहा था। प्रोजेक्ट साइट पर बने माचिस की डिबिया से वे छोटे छोटे क्वार्टर्स, दरवाजे खोल दो तो दोस्ती करने को आतुर कई हंसते मुस्कुराते चेहरे घर में दाखिल हो जाते हैं। दरवाजे बंद कर दो तो अपनी एक अलग ही दुनिया बस जाती। शादी के बाद हम लोग पंद्रह दिन के लिए पचमढ़ी गए थे, पर यहाँ आकर लगा व्यर्थ ही उतने पैसे खर्च किए, यहीं आ जाते तब भी कोई हर्ज नहीं था। सब कुछ तो था यहाँ, हरी भरी पहाड़ियाँ, कलकल करती नदी, घने पेड़, और उससे बढ़कर था निपट एकांत। फिर अपने आसपास देखने का होश ही किसे था। साथ तुम हो और मुझको चाहिए क्या। दिन पंख लगाकर उड़ रहे थे, सिर्फ कैलेंडर देखकर ही उनका बोध होता था। शादी को चार महीने हो चले थे और हमारा हनीमून मूड अभी कायम था। अपने को बहुत भाग्यशाली समझती मैं कि शादी होते ही सास ननदों के जिठानी देवरानियों के हुजूम में घिर जाना नहीं पड़ा।
तब ये पहले पहले दिन इतने आह्लादकारी होते भी नहीं शायद। कोई ना कोई बखेड़ा होता ही रहता। वह दिन भी ऐसा ही एक प्यारा सा दिन था। ये आफ्टरनून शिफ्ट से लौटे ही थे और हम लोग चाय ले रहे थे। चाय की चुस्कियों के साथ शाम का प्रोग्राम तय हो रहा था। प्रोग्राम क्या तय हो रहा था, बस बहस चल रही थी। मैं डैम साइड घूमने जाना चाह रही थी। वहां पानी में झिलमिल करती असंख्य दीपों की कतार मुझे बहुत अच्छी लगती। ये दिन भर वहीं सिर खपाकर आए थे, इसलिए बोर हो रहे थे। उसकी अपेक्षा तो उन्हें इकलौते ओपन एयर टॉकीज में जाकर कोई सी भी बासी फिल्म देखना मंजूर था। बहस अभी जोरों पर ही थी कि हमारे छोटे से खलासी टिक्कू ने आकर कहा, बाहर कोई आया है साहब। ये उनकी अगवानी के लिए आगे बढ़े और मेरी समझ में ही ना आया कि रसोई में भागूं या bedroom cum dining cum drawing room में ही बैठी रहूं। दरअसल मुझे इन बातों का अभ्यास ही नहीं था। अम्मा के यहाँ तो कोई भी आता तो मुझे ही आगे होना पड़ता था। मैं अभी पशोपेश में ही थी कि योगेश का स्वर सुनाई दिया, ताऊ जी आप? हाँ बेटा, मैं ही हूँ, ढूंढते ढांढते आ ही पहुंचा हूँ। और इन शब्दों के साथ भारी भरकम डील वाले एक बुजुर्ग ने प्रवेश किया। बैठिए, योगेश ने रुखाई से कहा। अतिथि का आगमन उन्हें अच्छा नहीं लगा था, यह स्पष्ट था। फिर मुड़कर मुझसे बोले, नीलम अंदर जाओ, ताऊ जी के लिए चाय का प्रबंध करो। अतिथि महोदय निढाल से कुर्सी पर फैल गए थे। चाय का प्रस्ताव सुनते ही जैसे हड़बड़ाकर उठ बैठे। ना ना बेटे, मैं यहाँ कुछ नहीं लूंगा, मेरे लिए परेशान मत होना। सिर ढककर पैर छूने ही जा रही थी मैं कि उनकी इस स्पष्ट नकारोक्ति को सुनकर तनकर खड़ी हो गई। धीमे किंतु स्पष्ट शब्दों में कहा, ब्राह्मण की लड़की तो नहीं हूं मैं, किंतु इतनी अछूत भी नहीं हूं कि आप चाय भी ना पी सकें। विनम्रता की प्रतिमूर्ति बन उन्होंने दोनों हाथ जोड़ लिए। मुझे गलत ना समझो बिटिया, इस घर में जब आ गई हो तुम तो ब्राह्मण ही बन गई हो, लेकिन मैं जरा पुराने विचारों का व्यक्ति हूँ। गांव जुआर की बिटिया भी जहां ब्याही जाती है, हम पानी नहीं पीते। फिर इस घर में तो मेरी अपनी लड़की। ताऊ जी, इस बात को खत्म कीजिए अब। योगेश बीच में ही गरजे। बात खत्म करने से संबंध खत्म नहीं हो जाएंगे, वे भी अब खत्म हो जाने चाहिए। जिस व्यक्ति के नाते जो संबंध था वह उसके साथ ही समाप्त हो गया। प्रस्तर मूर्ति से निश्चल मैं रसोई के दरवाजे पर खड़ी थी। आवाजें मेरे कानों से टकरा रही थीं, पर उनका अर्थ बोध नहीं हो रहा था। योगेश की तो आवाज ही मुझे पहचानी सी नहीं लग रही थी। उनकी संतप्त मुद्रा के सामने बुजुर्ग मेहमान बड़े निरीह से लग रहे थे। बड़ी देर बाद थकी सी आवाज में वे बोले।
गीता नहीं रही, यह बार बार मुझे याद दिलाने की ज़रूरत नहीं है बेटा। लेकिन उसके जाने के बाद भी हम लोगों का कुछ रिश्ता बच रहता है। हाँ है, आप बड़ी मौसी के जेठ हैं। इस सौदेबाजी से पहले आपका हमारा यही रिश्ता था। उसी रिश्ते से आप आए हैं तो यहाँ ठहरिए, नहीं तो कृपया प्रस्थान कीजिए। मुझे कठोर शब्द कहने के लिए मजबूर न कीजिए। पीड़ा से ताऊ जी का चेहरा काला पड़ गया। तुम्हें रेणु की याद नहीं रही योगेश? उन्होंने हौले से कहा। ताऊ जी, ये जैसे फट पड़ने को हुए। मैं आपका लिहाज करता जा रहा हूँ और आप मुझे बेअदबी के लिए मजबूर कर रहे हैं। वह लड़की मेरी नहीं है, यह आप भी अच्छी तरह से जानते हैं। मुझे अब और ज़्यादा बेवकूफ़ बनाने की कोशिश मत कीजिए। Now please get out. और मुझे परे धकेल कर ये पीछे आंगन में चले गए। गुस्से से उनका सारा शरीर कांप रहा था। कांपते कदमों से ताऊ जी उठे और गर्दन झुकाए हुए धीरे धीरे बाहर निकल गए। यंत्र चालित सी मैं उनके पीछे पीछे दरवाजे तक चली गई। उन्होंने एक बार भी पीछे मुड़कर नहीं देखा। वे उन्हीं बोझिल कदमों से चलते चले जा रहे थे और मैं पागल की तरह उन्हें ही देखे जा रही थी। वे मोड़ पर जाकर अदृश्य हो गए। तब भी मेरी आंखें सड़क पर ही लगी रह गई थी। एक गगनचुंबी प्रासाद देखते ही देखते धराशायी हो गया हो जैसे। पता नहीं मैं वहां दरवाजे में और कितनी देर खड़ी रहती। मुझे कुछ होश ही न रहा। आती जाती नजरों का घूरना भी मुझ तक न पहुंच सका। लग रहा था कि मेरा सब कुछ पीछे छूट गया है और मैं अकिंचन अनिकेत सड़क पर आ गई हूं। अंदर चलो, इन्होंने गरज कर कहा। तो मैं उसी निर्विकार भाव से अंदर आ गई। मेरे वहां से हटते ही इन्होंने दरवाजा इतनी जोर से बंद किया कि दीवारें तक कांप उठी और फिर वे कटे वृक्ष की तरह भरभराकर पलंग पर गिर पड़े। उस छोटे से कमरे में उनसे जितनी दूर बैठना संभव था, मैं एक कुर्सी पर बैठ गई। पूरा घर साए साए कर रहा था। शायद टिक्कू को भी भगा दिया गया था। उस भयानक स्तब्धता को घड़ी की टिक-टिक ही भंग कर रही थी। सुनो, बड़ी देर बाद इनकी आवाज आई। आवाज में मैंने केवल सिर उठाकर देखा। इधर आकर बैठो, कुछ कहना है। कहिए, यहां से सुनाई पड़ रहा है। मैंने ठंडे स्वर में कहा। वे उठे और करीब करीब मुझे खींचकर पलंग तक ले गए। यहां बैठो और शांति से मेरी बात सुनो। सुनाइए, मैंने कहा। मेरे स्वर में जरा भी उत्साह नहीं था। सारा आत्मविश्वास समेटकर वे कुछ कहने को हुए और फिर चुप रह गए। शायद उन्हें शब्द नहीं मिल रहे थे या फिर वे समझ नहीं पा रहे थे कि बात कहां से शुरू की जाए। सुनो, उन्होंने फिर एक कमजोर प्रयास किया। यह जो आदमी अभी यहां होकर गया है, वे तुम्हारे ससुर हैं योगेश, मैंने बीच ही में टोका।
ससुर हैं नहीं, थे, उन्होंने प्रतिवाद किया। उनके लिए यह भूतकाल का प्रयोग क्यों? वे बेचारे अभी भले चंगे हैं। ओह, the whole wretched affair is a fraud, उन्होंने दांत पीसते हुए कहा। क्यों, क्या शादी नहीं हुई थी? हुई तो थी, खूब बाजे गाजे के साथ हुई थी, लेकिन और फिर जैसे एक सूत्र उनके हाथ आ गया। धीरे धीरे उन्होंने पूरा अतीत खोलकर रख दिया। पांच साल के भी नहीं थे और मां चल बसी थी। पिता से दो वर्ष भी सब्र नहीं हुआ और एक कर्कशा को ब्याह लाए। विमाता के घर में आते ही पिता के लाड़ प्यार का स्रोत भी मानो सूख गया। कभी वह उमड़ता भी तो नई के बच्चों के लिए। प्यार की भूख जब असह्य हो जाती तो योगेश मौसी की गोद में जादू पकते। पास के कस्बे में ही उनका घर था। गांव के स्कूल से जैसे तैसे प्राइमरी पास करने के बाद तो वही योगेश का भी घर हो गया। उस घर में उन्हें प्यार तो मिला ही, पढ़ने लिखने का वातावरण भी मिला। कक्षा में हमेशा पहले पांच में उनका नंबर रहा। उन्होंने मौसी का सिर कभी नीचा नहीं होने दिया। कभी कभार छुट्टी में घर चले जाते, बस यही घर से संपर्क रह गया था। बाकी तो वे मौसी के ही हो गए थे। हाई स्कूल का रिजल्ट आया, वे जिले में प्रथम आए थे। करियर के कई दरवाजे उन्हें निमंत्रण दे रहे थे। ऐसे वक्त में ही अचानक पिता चल बसे। विमाता ने कोरा जवाब दे दिया। वैसे उनकी सामर्थ्य भी नहीं थी। चार बच्चे उनके भी थे और हजार समस्याएं थीं। मौसी की स्थिति बस खाने खिलाने भर की थी, इससे ज्यादा हैसियत उनकी नहीं थी। पास के ही किसी कॉलेज में बीए या बीएससी करना ही संभव जान पड़ता था, वह भी ट्यूशन या वजीफों के सहारे। ऐसे संकट के समय में मौसी के जेठ यानी ताऊजी सहारनपुर से दौड़े आए थे और उन्होंने सहायता का आश्वासन दिया। उन्हीं से प्रोत्साहन पाकर योगेश ने चार छह इंजीनियरिंग कॉलेजों के फॉर्म भर दिए। मार्क्स अच्छे थे, एक दो जगह सिलेक्शन निश्चित था। और तभी वह विचित्र शर्त सामने आई। मौसी ने ही सुनाई थी। ताऊ जी अपने पांचवें नंबर की लड़की का संबंध योगेश से करना चाहते थे, लेकिन यह तो सरासर सौदेबाजी है। योगेश झल्लाए। ताऊ जी के प्रति सारी कृतज्ञता तिरस्कार में बह गई थी। सो तो है ही बेटा, मौसी ने शांत स्वर में उत्तर दिया। पहली चारों भी इसी तरह पार की हैं, और उपाय ही क्या है? पढ़े लिखे लड़के इतने महंगे मिलते हैं अपने समाज में कि उन्हें बहुत पहले से ही छेक लेना पड़ता है। इसका ठिकाना हो जाएगा तो छोटी के लिए जुगाड़ करेंगे। सुनकर स्तब्ध रह गए योगेश। हाथ आए सुनहरे भविष्य को छोड़ना भी नहीं चाहते थे, पर उसके लिए अपने को बेचना भी उन्हें गवारा नहीं था। लेकिन बात सिर्फ उनके आत्मसम्मान की नहीं थी, यह मौसी की भी प्रतिष्ठा का प्रश्न बन गया था।
मौसी जो सदा से देती ही आई थी, आज पहली बार उन्होंने कुछ मांगा था। आखिर उनकी ममता की ही जीत हुई। योगेश ने हाँ कर दी, किंतु इस शर्त के साथ कि शादी पढ़ाई खत्म करने के बाद ही होगी। दूर भोपाल रीजनल कॉलेज में दाखिला ले लिया उन्होंने। सोचा घर से जितनी दूर रहें अच्छा है, पर जाने से पहले सगाई की रस्म से वे बच नहीं सके। ताऊ जी भी कच्ची गोलियां नहीं खेले थे, अपनी ओर से उन्होंने पूरा बंदोबस्त कर दिया था। कॉलेज में आए योगेश तो जैसे वहीं के होकर रह गए। घर से संपर्क कट ही गया था। मौसी से कुछ मोह था, पर अब वह भी पराई सी लगने लगी थी। लगता जैसे शुरू से ही वे इस षड्यंत्र में शामिल थीं। उस सारे परिवेश से ही उन्हें विरक्ति हो गई थी। साल साल भर तक वे गांव घर का रुख नहीं करते थे। इसी तरह मानसिक तनाव को जीते हुए वे फोर्थ ईयर में पहुंच ही गए। जी जान से परीक्षा की तैयारी में जुटे ही थे कि एक दिन तार मिला, मौसी सीरियस, स्टार्ट इमीडिएटली। रास्ते भर उनकी दीर्घायु की ईश्वर से प्रार्थना करते हुए किसी तरह निहालपुर पहुंचे तो देखा मौसी एकदम भली चंगी हैं। यही नहीं, घर में उत्सव का वातावरण है। नई माँ सदल बल मौसी के घर विराजमान है। मालूम हुआ बारात की पूरी तैयारी है, बस उसी की प्रतीक्षा थी। उनके रोष को बाहर आने का अवसर ही नहीं दिया मौसी ने। जेठ की ओर से सफाई देती हुई बोली, भैया जी बता रहे थे फिर गीता के लिए दो साल तक कोई साइत नहीं निकल रही है, और फिर तुम्हें कौन उसे अपने साथ ले जाना है, वह यहाँ मेरे पास बनी रहेगी, तुम अपना पढ़ते रहना। बहस की गुंजाइश ही नहीं थी। उन्होंने चुपचाप अपने को उन लोगों के हाथ सौंप दिया। बरसों बाद पिता के पुराने घर में जाने का अवसर मिला, पर कोई आत्मीयता नहीं जागी। बाप दादाओं के इसी घर से बारात चढ़ी थी, इसी आंगन में बहू का डोला उतरा था, पर ना उन्हें शादी में रस था ना बहू में। अगले पिछले खर्चों की बचत के लिए गौने की रस्म भी साथ ही कर दी थी। घर में हास्य विनोद की बरसात सी हो रही थी, पर वे उसी तरह निर्विकार बने रहे। गुस्से में बहू का मुंह तक नहीं देखा। अपने प्रति किए गए अन्याय का इतना ही प्रतिशोध तो वे ले सकते थे। हताश मनः स्थिति में वे कॉलेज लौटे। मित्रों ने समझा सचमुच किसी की मृत्यु का दुख झेल कर आए हैं। शादी की उन्होंने किसी को हवा तक न लगने दी। घर में ससुराल में सबको ताकीद कर दी थी कि कोई पत्र न लिखे।
दोस्तों के बीच वे अपनी खिल्ली नहीं उड़वाना चाहते थे। छह सात महीने तक सब कुछ शांत रहा। फिर अचानक मौसी का पत्र आया, बधाई, लड़की हुई है। मौसी ने यह पत्र बहू से लिखवाया था। पत्र के पीछे उसी ने बारीक अक्षरों में चिकोटी काटी थी। लाला जी, आप तो छिपे रुस्तम निकले, हमारे सामने तो बड़े भगत बने रहे और वहां पहले से ही यह रासलीला चल रही थी। और बस इसके साथ ही सब कुछ समाप्त हो गया। योगेश ने अपनी कहानी समाप्त करते हुए कहा, उसके बाद मैंने कभी घर का रुख नहीं किया। गीता की मृत्यु के समय भी नहीं। उसकी मृत्यु की सूचना देने वाला पत्र मेरे अनेक पतों पर भटकता हुआ मुझे डेढ़ दो महीने बाद मिला था। उसके बाद ही मैं तुम्हारे पास आया था, तुम्हारा हाथ मांगने। योगेश की कहानी यहीं समाप्त हो गई थी। अब वे तकिए में मुंह छिपाए निस्पंद पड़े हुए थे। शायद सांस रोके मेरी प्रतिक्रिया की प्रतीक्षा कर रहे थे। कमरे में एक अजीब सी निस्तब्धता व्याप गई थी। मन हुआ कि इतनी जोर से चीखूं कि यह सन्नाटा टुकड़े टुकड़े होकर बिखर जाए, पर प्रकट रूप से बस इतना ही कह पाई मैं, मुझे यह सब कुछ पहले ही क्यों नहीं बता दिया योगेश? वे उसी तरह मुंह छुपाए चुपचाप पड़े रहे। मैंने ही फिर कहा, सच मानो सब कुछ जानकर भी मैं तुम्हें इतना ही प्यार करती, शायद अब से कुछ ज्यादा ही। वे धीरे से उठकर बैठ गए। मेरा हाथ अपने दोनों हाथों में लेते हुए बोले, सच कहूं नीलू, मैंने कई बार कहना चाहा पर साहस ही नहीं हुआ। जीवन में पहली बार सुख मेरे इतने करीब आया था, उसे खो देने की आशंका मुझे कायर बना गई। मैंने तुम्हारी आंखों में अपने सपनों का प्रतिबिंब देखा था, उसे तोड़ने की हिम्मत नहीं पड़ी। लेकिन मुझे अब यह सोचकर ही शर्म आ रही है कि जिन दिनों मैं तुम्हें अपने मोहपाश में बांधने के लिए व्याकुल थी, उन दिनों तुम किसी के पति थे, किसी के पिता थे। तुम सुन चुकी हो नीलम, वह बच्ची मेरी नहीं, उन्होंने सख्त लहजे में कहा। तो इससे क्या फर्क पड़ता है योगेश? लौकिक अर्थों में तो वह अब भी तुम्हारी बेटी ही है, उसे नकारने का समय बहुत पीछे छूट गया है। उफ, तुम समझती क्यों नहीं? उस समय मैं कितना परेशान था। फाइनल की परीक्षा सिर पर थी। मैं अपना मन मस्तिष्क बिल्कुल शांत रखना चाहता था, नहीं तो इतने वर्षों की मेहनत पर पानी फिर जाता। उस समय मानसिक संतुलन खोना किसी आत्मघात से कम नहीं था, इसीलिए मैं किसी विवाद में उलझना नहीं चाहता था।
सच तो यह है कि तुम कोई रिस्क लेना नहीं चाहते थे, इसीलिए अपने सुनहरे भविष्य के लिए तुम यह जहर का घूंट चुपचाप नीचे उतार गए। मेरे स्वर में आक्रोश था। अब तुम्हें अगर गलत ही समझना है तो मेरे पास कुछ कहने को नहीं है, उन्होंने कहा और सिर तक चादर खींचकर सोने का उपक्रम करने लगे। मैंने चादर का छोर अधबीच में ही पकड़ लिया और पूछा, यह तो हुई बच्ची की बात, और गीता, उसके बारे में क्या सोचा था? उसके बारे में सोचने को अब रह क्या गया है? अब तो खैर तुम्हारे भाग्य से सब कुछ समाप्त हो गया है, पर मान लो वह इतनी जल्दी काल का ग्रास ना बनती तो तुम क्या जिंदगी भर यूं ही मुंह छिपाए घूमते रहते? उसकी मरण कामना करते हुए मुझे भुलावे में डाले रहते? योगेश फटी फटी आंखों से मुझे देखते भर रह गए। रेणु को घर ले आने के मेरे निर्णय को इन्होंने बहुत गलत अर्थों में लिया। इन्होंने इसे मेरे प्रतिशोध का एक तरीका ही समझ लिया और मुंह फुलाकर बैठ गए। मैंने फिर डरते डरते अम्मा को पत्र लिखा। रेणु के जन्म संबंधी विवाद को तो मैं छिपा गई, लेकिन शेष सारी कहानी लिखकर भेज दी और सांस रोके उनके उत्तर की प्रतीक्षा करती रही। बार बार डर भी लग रहा था कि अम्मा इस आघात को सहन भी कर पाएंगी या नहीं, लेकिन वे मुझसे कहीं ज्यादा दिलेर निकली। पत्र के उत्तर में पांचवें दिन वे ही सशरीर आ पहुंची। उन्हें देखते ही मेरा इतने दिनों का संयम टूट गया और मैं दरवाजे में ही उनसे लिपट कर रो पड़ी। वे मुझे शब्दहीन सांत्वना देती रहीं, पुचकारती रहीं। उनकी गोद में मुंह छिपाने के बाद ही यह एहसास हुआ कि इस स्पर्श के लिए मैं कितनी आकुल थी। मेरा आवेग थोड़ा कम होते ही उन्होंने बोलना प्रारंभ किया। मुझे यह देखकर आश्चर्य हुआ कि कितने सहज भाव से उन्होंने सारी स्थिति को स्वीकार कर लिया है। बल्कि उन्होंने बताया कि उन्हें इस तरह की कुछ आशंका शुरू से थी, इसीलिए वे इतनी अधीर हो उठती थी। रेणु के विषय में भी उनकी प्रतिक्रिया स्पष्ट थी। उसे अपने घर में आना ही है, पर अम्मा की इच्छा थी कि थोड़े दिन और नाना नानी के पास रह ले तो अच्छा, क्योंकि इतनी जल्दी दोहरी जिम्मेदारी शायद मैं ना संभाल पाऊं। रवि की आहट उन दिनों मुझे मिल गई थी, लेकिन मैं जानती थी इट वॉज नाउ और नेवर। इस समय अगर चूक गई तो फिर कभी भी उसे बुला ना सकूंगी। अपने बच्चे के जन्म के बाद भी मेरा मन ऐसा ही रह पाएगा, इसका खुद मुझे भी विश्वास न था। सहारनपुर का पता अम्मा ने ही इनसे मांग लिया। वे मना न कर सके। अम्मा के क्षमादान का इतना तो सम्मान करना ही पड़ा।
रेणु आखिर इस घर में आ ही गई। उसके नाना नानी खुद उसे छोड़ने आए थे। जाते हुए बार बार मुझे असीसते हुए गए। उन्हें एक बहुत बड़ी चिंता से उबार लिया था। रेणु सचमुच उनके लिए अब समस्या ही बन गई थी। वे स्वयं बहुत बूढ़े हो चले थे। शरीर और मन से टूट गए थे। जिसने गीता की लंबी बीमारी में बच्ची को छाती से लगाकर पाला था, उस नीता की भी अब शादी होने वाली थी। मैं यूँ बीच में न टपक पड़ती तो शायद नीता इसी घर में आ जाती। उनका इकलौता बेटा डॉक्टर था, आमदनी भी अच्छी खासी थी, पर बहू ननदों के हुजूम से इतनी तंग आ गई थी कि अब किसी नई ज़िम्मेदारी के लिए तैयार नहीं थी। वैसे बहू की कोई गलती भी नहीं थी। रेणु की नानी ने खुद यह मुझसे स्वीकार किया। लड़कियाँ बहुतों के यहाँ होती हैं, पर ब्याह कर अपने अपने घर की हो जाती हैं। पर इस घर का कार्यक्रम कुछ निराला ही रहा। साधारण शक्ल सूरत वाली अपनी लड़कियों के लिए ताऊजी ने बहुत ऊँचे सपने देख रखे थे, लेकिन उन सपनों को तौलने लायक रुपए उनके पास नहीं थे। मजबूरी में उन्हें रमा की शादी एक इंटर पास युवक से कर देनी पड़ी थी। बाद में उन्होंने उसे मेडिकल कॉलेज में दाखिला दिलाकर अपनी तमन्ना पूरी कर ली। फिर तो जैसे उन्हें नुस्खा हाथ लग गया। उमा के पति को भी उन्होंने अपने खर्च से वकालत की शिक्षा दी। इकट्ठे बीस तीस हज़ार खर्च करने की अपेक्षा यूँ किस्तों में खर्च करना आसान भी था और सस्ता भी। इससे स्वार्थ और परमार्थ दोनों की साधना हो जाती थी। गरीब ब्राह्मण के होनहार लड़कों का भविष्य भी बन जाता था और ससुराल में लड़कियों की नाक भी ऊँची रहती थी। क्षमा के लिए उन्होंने फ़र्स्ट क्लास ग्रेजुएट ढूंढा था और उससे उन्होंने कई परीक्षाएँ दिलवा डाली थी। आईएएस तो उसे नहीं बना पाए, पर बैंक में क्लास वन पोस्ट पर ज़रूर पहुँचा दिया था। परंतु उनकी अनुभवी आँखें सीता के वक्त ही धोखा खा गई थी। हिंदी में एमए पास वह लड़का पीएचडी की धुन में शादी से कतरा रहा है। खबर लगते ही ताऊ जी पहुँच गए और उसकी सारी शर्तों के साथ बात पक्की कराए। सबसे पहली शर्त तो यही थी कि डॉक्टरेट मिलने तक वह पत्नी को घर नहीं ले जाएगा। माँ बाप को ही उसकी सारी ज़िम्मेदारी उठानी पड़ेगी। परिणाम यह था कि दो बच्चों की माँ बन जाने के बाद भी सीता पीहर में दिन काट रही थी। एकांत में पढ़ने लिखने के बहाने उसका पति भी अक्सर यहाँ पड़ा रहता। पता नहीं कैसी थीसिस थी उसकी, जो पूरी होने में ही नहीं आ रही थी।
इन सब धांधलियों के बीच गीता कब अपने जीजा के मोह पाश में बंध गई, किसी को पता ही नहीं चला। और जब पता चला तब बहुत देर हो चुकी थी। अविलंब शादी कर देने के अतिरिक्त तो कोई चारा ही नहीं था। यह तो उन लोगों का सौभाग्य ही था कि गीता की सगाई हो चुकी थी। लड़का सामने था। शर्म से बचने के लिए धीरे धीरे यह बात प्रचलित कर दी गई कि योगेश अक्सर सहारनपुर आते रहे हैं। रेणु के जन्म की सूचना पर जब ये मौन साथ बैठे रहे, तब उनकी मौसी ने भी यही समझा कि वे शर्म के मारे मुंह छिपा गए हैं। किसी ने उनकी खोज खबर नहीं ली। सोच रहे होंगे कि कुछ दिन बाद खुद ही लौट आएंगे। गीता की हालत जब निरंतर बिगड़ती चली गई थी, तभी फिर इनकी याद आई थी। तब तक न जाने ये कितने पते बदल चुके थे। यह सब रामायण मुझे सुनाने की जरूरत नहीं थी। मैंने तो रेणु को बिना शर्त स्वीकार कर लिया था, पर शायद वे ही लोग अपना मन हल्का करना चाहते थे। रेणु के आगमन के साथ ही मेरी कहानी समाप्त हो जाती तो यह एक आदर्श और सुखद अंत होता, पर मेरे जीवन की त्रासदी तो वहीं से प्रारंभ हुई। कई बार सोचती हूँ, क्या वाकई मेरा निर्णय गलत था? स्वजनों से बिछड़ी हुई चार वर्ष की उस अबोध बच्ची को नए वातावरण में समो लेना एक कठिन काम था, पर अपने आदर्शों के उन्माद में मैं इस कठिन कर्तव्य को भी खुशी खुशी निभा रही थी। गर्भस्थ शिशु की हरकतों ने मेरा खाना पीना दूभर कर रखा था, पर इस परेशानी को भी मैं गर्व और आनंद के साथ झेल रही थी। सारी उलझन तो सिर्फ योगेश को लेकर थी। उनका स्वभाव ही एकदम बदल गया था। न अब पहले का सा गर्जन तर्जन था, न ठहाकेदार हंसी, न चुलबुली शरारतें। काम का बहाना लेकर ज्यादातर बाहर ही बने रहते थे। घर में जब तक होते मुंह फुलाए बैठे रहते, तब एकदम किसी रूठे हुए बच्चे से लगते। मन होता उनका सिर अपने वक्ष में छिपाकर उन्हें प्यार से आश्वस्त करूं कि मेरे मन में उनके प्रति कोई कलुष नहीं है, किसी प्रकार के प्रतिशोध की भावना नहीं है। मेरा एकमात्र उद्देश्य उस मातृहीना बच्ची को आश्रय देना है। पर शुरुआत ही कुछ इतनी गलत हो गई थी कि बात करते डर लगता था। यूं तो पति पत्नी थे हम लोग, देह धर्म निभा ही रहे थे, पर उसमें अब पहले किसी एकात्मकता, आंतरिकता नहीं रह गई थी। बाकायदा एक शीत युद्ध सा छिड़ा हुआ था। हर आने वाला दिन मेरे सामने एक समस्या की तरह मुंह बाए खड़ा हो जाता। इसीलिए जब अम्मा मुझे लिवाने आ पहुंची तो मैंने राहत की सांस ली। लेकिन अम्मा के यहाँ पहुंचकर भी दुश्चिंताओं से मुक्ति नहीं मिली, बल्कि वहां तो सोचने के लिए फुर्सत ही फुर्सत थी। रेणु का भार पूनम ने ले लिया था और शेष सब बातों के लिए अम्मा थी ही। मेरी अपनी भी चिंता उन्हीं के सिर थी।
इसी से दिन भर बैठकर मैं ऊटपटांग बातें सोचा करती। प्रथम प्रसव को लेकर मन वैसे भी शंकाकुल था। अम्मा की किसी सहेली ने गीता की अतृप्त आत्मा का बार बार उल्लेख कर मुझे और भी डरा दिया था। बस अब यही लगता था कि किसी को जन्म देते हुए मैं स्वयं ही मृत्यु की गोद में पहुंच जाऊंगी। अम्मा के सामने बार बार अपनी चिंता दोहराती और झिड़कियां खाती। और एक दिन बैठे बैठे ख्याल आ गया कि यदि अचानक इस तरह से चली गई तो पता नहीं कितनी बातें अनकही रह जाएंगी। योगेश के मन में मेरी स्मृति एक प्रश्न चिन्ह के रूप में ही रह जाएगी। उस दिन सारी रात जागकर मैंने बारह पेज का एक लंबा सा पत्र लिखा। पत्र क्या था? अच्छा खासा मृत्यु पत्र था। अपने प्रेम का बार बार विश्वास दिलाते हुए मैंने उनका वहम दूर करने की चेष्टा की थी और यह भी लिख दिया था कि अगर वे चाहेंगे तो रेणु को हॉस्टल में रखवा देंगे, मुझे कोई आपत्ति नहीं होगी। हालांकि यह वाक्य लिखते हुए मेरा मन मुझे बार बार कोस रहा था। उस पत्र को अपने हाथों पोस्ट करने के बाद मैंने निरंतर आसपास मंडराने वाले काल्पनिक यमदूत से कहा, भाई अब मैं तैयार हूँ, तेरी जब मर्जी हो आ जाना। रवि को जब पहली बार छाती से लगाया तो कुछ देर तक मुझे विश्वास ही न हुआ कि यह सब कुछ सच में घटित हो रहा है। मृत्यु भय से कुछ इतनी ग्रसित थी मैं कि अचरज का पहला दौर समाप्त होते ही मैं आनंद सागर में डूब गई। पुत्र जन्म की सूचना पाते ही ये तीसरे दिन जब सामने आकर खड़े हो गए तो मुझे लगा खुशी से मैं पागल हो जाऊंगी। उनका आना तो अप्रत्याशित था ही, पर मेरी प्रसन्नता का असली कारण उनका बदला हुआ मूड था। उनकी आंखों में वही पुरानी चमक लौट आई थी। कुछ दुबले जरूर हो गए थे, पर हंसने का वही पुराना अंदाज लौट आया था जिससे चेहरा भरा भरा लगता था। अम्मा की नजरें बचाकर जब उन्होंने मेरी हथेली को धीरे से उठाकर चूम लिया, मेरे गालों को हल्के से थपथपा दिया, तो लगा कि बीच वाले वे भयानक दिन किसी ने मेरे जीवन से निकालकर दूर फेंक दिए हैं। मन तो हुआ कि अम्मा से कहूं कि मुझे अभी इसी वक्त इनके साथ भेज दो, मैं इनके इस मूड को मुट्ठी में कैद करके रखना चाहती हूँ। पर अम्मा से कहती क्या, खाक उठकर बैठना तक तो मेरे लिए मुहाल था और उनकी इस प्रसन्न मुद्रा को अम्मा ने विशेष महत्व भी नहीं दिया। वे तो जैसे यह सब मानकर चली थीं। पूनम कह रही थी, दीदी जीजा जी को तो देखो, दानवीर कर्ण हुए जा रहे हैं। क्यों, क्या हुआ? मुझसे कह रहे हैं बाजार चलो और जो पसंद आए साड़ी खरीद लो, तो चली जाना, ये पांच सौ की कहें तो तू हजार की ले आ।
अरे वाह, क्या उनको लूट ही लेंगे हम? इसमें लूटने की क्या बात है? अम्मा ने कहा, वह अपने लड़के की खुशी मना रहा है, कोई तुझ पर एहसान थोड़े ही कर रहा है। तो इसमें अनहोनी क्या है? दुनिया में रोज तो इतने लड़के पैदा होते हैं। होते होंगे, अपने घर में तो यह पहला है। और अम्मा ने रवि को सोते से उठाकर चूम लिया। उनके चेहरे पर हर्ष और विषाद की रेखाएं धूप छां सी खेल रही थीं। एक लड़का न होने का दुख उन्हें जीवन भर सालता रहा था और इसीलिए रवि का जन्म उनके जीवन की सबसे महत्वपूर्ण घटना थी। मैं जब तक वहां रही, रवि अम्मा का ही होकर रह गया था। सिर्फ दूध पीने भर को मेरे पास आता। अम्मा स्कूल चली जाती तो पूनम उसे उठाए उठाए फिरती। नन्ही रेणु भी दिन भर भैया भैया कहकर उसे पुचकारती रही। वह शैतान भी उसे खूब पहचान गया था और जब वह अपना नन्हा सा सिर हिला हिलाकर उससे तोतली बातें करती तो खिलखिलाकर हंस पड़ता। इन दिनों रेणु ने सबको ताकीद की हुई थी कि उसे दीदी कहा जाए, नहीं तो भैया भी उसका नाम लेने लगेगा। तब उसकी भोली भाली बातें सुनकर मन कैसा तो होने लगता। क्या सचमुच योगेश उसे हॉस्टल भेज देंगे? तब सब लोग यही ना सोचेंगे कि अपना बच्चा आते ही सारे आदर्श हवा हो गए। लोग चाहे कुछ सोचें या ना सोचें, स्वयं रेणु के मन पर क्या प्रभाव पड़ेगा। लाख छोटी सही, पर वह प्यार और तिरस्कार का अंतर खूब समझती है। तभी तो पापा के पास फटकती तक नहीं। और अगर मेरी जिद के कारण घर में रह भी गई तो रवि के प्रति पापा का अतिरिक्त लाड़ दुलार देखकर क्या सोचेगी? क्या उसके मन में एक हीन बोध नहीं बैठ जाएगा? घर जाने का दिन जैसे जैसे पास आता गया, रेणु की चिंता मुझे व्याकुल करने लगी। मुश्किल तो यह थी कि किसी से मुंह खोलकर कुछ कहना भी मेरे लिए कठिन था। सौभाग्य से पंद्रह दिन पहले ही इनका पत्र आ गया। स्थानांतरण हो गया था। नई जगह चार्ज लेने जा रहे हैं। घर आदि की व्यवस्था होने तक मुझे अम्मा के पास और रहना होगा। पत्र पढ़कर मैंने राहत की सांस ली। देखा, अम्मा के चेहरे से भी उदासी की चादर हट गई है। पर अपनी व्यग्रता में मैंने इतने दिनों तक लक्ष्य नहीं किया था। पर अब ध्यान दिया तो पता चला पिछले दिनों अम्मा भी काफी दुबला गई हैं। पूनम ने बताया कि कई बार रात को उठकर रोती रही हैं। रवि से संभावित विछोह का दुख उन्हें खाए जा रहा है। आखिर मेरी समस्या का समाधान अम्मा ने ही किया। यह समस्या उनकी अपनी भी थी, इसीलिए आग्रह के साथ उन्होंने अपनी बात मेरे सामने रखी। न हो तो रेणु को थोड़े दिनों के लिए यहीं छोड़ जा, दोनों बच्चे एकदम चले जाएंगे तो हमें घर काटने को दौड़ेगा, फिर तू भी दोनों को एकदम संभाल नहीं पाएगी।
जरा भी भूल चूक होगी तो पड़ोसी तो कहेंगे ही, योगेश भी कहने से नहीं चूकेगा। सौतेली माँ का नाम ही बुरा होता है। अम्मा की गोद में सिर रखकर कितनी देर तक रोती रही थी मैं। ये आंसू कृतज्ञता के थे या विद्रोह के, कौन जाने। कस्बे के उस छोटे से बस स्टैंड पर हमारा उतरना मानो अपने आप में एक घटना थी। कुछ ऐसा तामझाम किया था लोगों ने कि लगा मैं किसी छोटी मोटी रियासत की महारानी ही हूँ और युवराज को लेकर पहली बार राज्य में आ रही हूँ। पता नहीं चलते समय योगेश कैसे निर्देश दे गए थे, पर सारी टीम टाम से बड़े प्रसन्न और संतुष्ट दिखाई दे रहे थे। जीप तक फूलों से सजी हुई थी। जीप पर बैठते हुए बोले, बहुत शैतान हो गए हैं ये छोकरे, पूरी बारात ही निकाल दी अपनी। उनके स्वर में एक नई गरिमा, अनचीनी वरीयता थी। मैंने मुड़कर पीछे की सीट पर ठुसे छोकरों को देखा। सबने शर्माकर फिर एक बार नमस्ते दाग दी। सारे माहौल से एकदम गौरवान्वित हो उठी मैं। उस दिन सोचा, शायद संसार में मुझसे ज्यादा सुखी स्त्री दूसरी न होगी। गोद में गुलगोथना सा गोरा चिट्टा बच्चा है, बगल में पति है जो गाड़ी चला रहा है, जिसका चेहरा आत्मविश्वास से दमक रहा है। आगे पीछे अनुचरों की कतार है। जीवन में इससे ज्यादा और पाने को क्या रह जाता है। और जब घर में पांव दिया तो सफर की रही सही थकान भी उड़नछू हो गई। बाप दादाओं के पुराने से मकान में जिंदगी कट गई थी। गृहस्थी शुरू की थी तो वह भी माचिस की डिबिया से छोटे से क्वार्टर में, लेकिन यह तो छोटा मोटा बंगला था। नया घर, नई सज्जा और नए ही तेज से आलोकित योगेश। छह महीने का रवि साथ न होता तो मैं यही सोचती कि शादी के बाद पहली बार पिया के घर आई हूँ। बहुत वैसे हैं आप। रात को उनके बालों में उंगलियां फिराते हुए मैंने कहा, प्रमोशन हो गया और मुझे बताया तक नहीं। लेकिन प्रमोशन हुआ कहाँ है भाई? पता नहीं, मुझे तो लग रहा है जैसे आप बहुत बड़े अफसर बन गए हैं। उन्होंने एक जोरदार ठहाका लगाया। मैडम, यह तो जगह जगह का फर्क है। वहां मैं एक अदना सा पुर्जा था, ढाई तीन सौ इंजीनियर्स की भीड़ का एक छोटा सा अंश, और यहाँ अपने सब डिवीजन का सर्वे सर्वा हूँ। उससे क्या इतना फर्क पड़ता होगा? बिल्कुल, तभी तो ट्रांसफर के लिए छटपटा रहा था। जानती हो, एड़ी चोटी का जोर लगाना पड़ा है, तब कहीं जाकर यह पोस्टिंग मिली है। इतना मुश्किल होता है? और क्या, इस जगह के लिए तो डिपार्टमेंट में बाकायदा नीलामी होती है, क्यों लगा रहता है। सच, मैं जैसे अद्भुत लोक की कोई कथा सुन रही थी। जानती हो, इतने दिए हैं। उन्होंने दोनों हाथों की दसों उंगलियां मेरे सामने फैला दी।
आश्चर्य से मेरी आंखें फटी की फटी रह गईं। दस हजार? बड़ी देर तक मेरे मुंह से कोई बात ही न निकली। क्यों, क्या हो गया? इन्होंने ठहाका मारा। सचमुच दस हजार दिए थे तुमने? मैंने पूछा। ओ फॉरगेट it, उन्होंने लापरवाही से कहा। तुम खुश हो या नहीं यह बताओ बस, दैट मैटर्स। खुशी से विह्वल होकर मैंने उनके वक्ष में अपना मुंह छिपा लिया। मन सुख से इतना लबालब भर गया था कि किसी और विचार के लिए रत्ती भर भी गुंजाइश नहीं थी। पांच सात दिन बाद जब बन्नू मामा की शादी का कार्ड मिला, तब अचानक ही बिना किसी संदर्भ के मुझे उन दस हजार रुपयों की याद हो आई। जिस समय यह रिश्ता पक्का हो रहा था, मैं अम्मा के यहाँ थी। वे लोग बीस हजार तक देने को तैयार थे, पर बड़े मामा जी पच्चीस पर अड़कर बैठ गए थे। उनसे तो अम्मा कुछ कह नहीं पाती थी। एक दिन बन्नू मामा को ही उन्होंने सुना दिया, रुपए क्या पेड़ पर फलते हैं? मुंह फाड़कर जो जी में आया मांग लेते हो। तुम जैसे पढ़े लिखे लड़के भी अगर यही सब करते रहेंगे तो समाज बदलेगा कैसे? समाज बदलने का ठेका कोई हम ही ने ले रखा है, बन्नू मामा बोले। इन दिनों उनके पांव जमीन पर नहीं पड़ते थे। किसी को तो पहल करनी पड़ेगी। पच्चीस हजार बहुत होते हैं बन्नू, उन लोगों की हैसियत तो शायद बीस की भी नहीं है। पता नहीं इतना भी वे लोग कहाँ से दे रहे हैं। जिंदगी भर नौकरी करके कौड़ी कौड़ी जोड़ा है मैंने, पर अब तक दस हजार भी इकट्ठा नहीं कर पाई। तो वे लोग अपनी हैसियत का घर देखें ना, इतनी ऊंची उड़ान क्यों भरते हैं? जानती हो जीजी, चालीस चालीस हजार लेने वाले लोग भी दुनिया में हैं। होने को तो बिना दहेज शादी करने वाले भी दुनिया में हैं। ऐसे मुफ्तिया दूल्हे कैसे निकलते हैं, तुमने देख तो लिया। बन्नू मामा ने कहा और अम्मा का मुंह बंद कर दिया। उस सीधी चोट से अम्मा तिलमिलाकर रह गईं। योगेश को मैंने, अम्मा ने, सबने माफ कर दिया था, पर बन्नू मामा ने उनसे हमेशा के लिए नाता तोड़ लिया था। इस दुर्घटना के मूल में वे स्वयं थे, इसका उन्हें बहुत दुख होता था। अपनी शादी का कार्ड वे हमें भेजेंगे इसकी आशा नहीं थी, पर ध्यान से देखने पर पता चला पता पूनम ने लिखा था। शायद अम्मा ने ही अपने से भिजवाया होगा। रात को मैंने इन्हें कार्ड दिखाया तो बोले, सुना है वनमाली ने बड़ा लंबा हाथ मारा है। किसने बताया? कहीं ना कहीं से पता चल ही जाता है। लकी चैप, लकी चैप। मैंने इन्हें ध्यान से देखा और बन्नू मामा की मुफ्तिया दूल्हे वाली बात याद हो आई।
एक तो हमारा प्रेम विवाह था, दूसरे इनका अपना अतीत भी रहस्यमय था। इसी से इन्होंने मुंह खोलकर कुछ मांगा नहीं, पर मांग ही लेते तो अम्मा के पास देने को क्या था? पूरे दस हजार भी तो नहीं। अगर पुरानी परिपाटी से ही शादी कर लेते तो दुहाजू होने के बावजूद अच्छा खासा दहेज मिल सकता था। कहीं इनके मन में उसका पछतावा तो नहीं? अपने ही समाज में शादी करते तो तुम्हारी भी अच्छी बोली लग जाती। मैंने चुटकी ली। अरे हटाओ भी, कहाँ का पचड़ा ले बैठी। वैसे एक बात ज़रूर है, इन लॉज अगर वेल सेटल्ड हों तो जीवन में पुश अच्छा मिल जाता है। ये इन लॉज वाली बात पहली बार सुन रही थी मैं, पर उनके स्वर से लगा कि उनके मन में यह बात पहली बार नहीं आई है। फिर एक दिन और भी मुझे यह बात सुननी पड़ी थी। उस दिन स्वर और भी तीखा था। रवि के जन्मोत्सव की पार्टी थी। बहुत ही शानदार आयोजन किया था इन्होंने। शामियाना, रिकॉर्डिंग ऑर्केस्ट्रा, रोशनी कुछ भी बाकी नहीं छोड़ा था। सारी धूमधाम देखकर लगा, काश अम्मा यहाँ होती तो मेरी आर्य समाजी शादी का मलाल उनके मन से हट जाता। जगह छोटी थी और मेरे परिचय का दायरा भी अभी सीमित था, इसलिए महिलाएं तो गिनी चुनी ही आई थी, पर बाहर आदमियों की एक अच्छी खासी भीड़ इकट्ठी हो गई थी। रात को जब प्रेजेंट्स उठाकर घर में रखे गए तो ड्राइंग रूम भर सा गया। चाबी वाले खिलौनों से लेकर प्रैम तक सब कुछ था। एक ट्राइसिकल भी थी। बाबा सूट्स और बिस्कुट के पैकेट्स की तो गिनती ही न थी। इतने से दिनों में कितने लोगों से मेलजोल बढ़ा लिया है इन्होंने, मैंने गर्व से सोचा। पति की व्यवहार कुशलता और मिलनसारी पर मुग्ध थी मैं। पार्टी कैसी रही मैडम? रात इन्होंने पूछा। वंडरफुल। खुश हो? इन्होंने मुझे बाहों में भरते हुए कहा। शराब का तेज भपका मेरे नथुनों में भर गया। अपने चेहरे को यथाशक्ति दूर रखते हुए मैंने कहा, योगेश तुमने पी रखी है? इसे पीना नहीं कहते मैडम, सेलिब्रेट करना कहते हैं। I celebrated my fatherhood today. तो सेलिब्रेट करने के लिए क्या शराब जरूरी है? नो प्रीचिंग टुडे, उन्होंने भारी आवाज में कहा। आज कुछ नहीं बोलोगी, और आगे से भी याद रखो कि तुम अब एक इंजीनियर की बीवी हो, किसी मास्टरनी की बेटी नहीं। और उन्होंने मुझे अपने पास खींच लिया। इस हैवानियत के साथ पलंग पर खींचे जाने का मुझे इतना दुख नहीं हुआ जितना अम्मा के लिए मास्टरनी का संबोधन सुनकर हुआ, और यह दुख बहुत देर तक सालता रहा। योगेश की बातों में सिर्फ शराब की ही नहीं, दर्प की भी बू थी। शराब से तेज नशा शायद उसी का था।
अपनी बदजुबानी पर सुबह शायद उन्हें खुद ही शर्म आ गई थी। क्षमा याचना के स्वर में बोले, तीन महीने इस नई जगह में अकेला पड़ा रहा। समय काटने के लिए कुछ तो करना था। क्लब जाने लगा हूँ। वहाँ कंपनी के लिए कभी कभार लेनी भी पड़ती है। कस्बे का वह छोटा सा क्लब। महिलाएं तो खैर वहाँ नहीं जाती थीं, पर नगर की जानी मानी हस्तियां और गणमान्य अफसरों का हुजूम वहाँ जरूर होता था। आकार में छोटा था क्लब, परंतु प्रकार में बहुत बड़ा होता था। कई बार ये विजयोन्माद में घर लौटते और मेरी गोद में नोट बिखेर कर कहते, आज की जीत तुम्हारे नाम। मैं फटी फटी आंखों से उन रुपयों को देखती रह जाती और अस्फुट स्वर में कहती, कभी तुम इतनी ही बड़ी रकम हार भी तो सकते हो। यह तो खेल है, हार जीत तो चलती ही रहती है। ये लापरवाही से कहते। बोलने का यह लापरवाह अंदाज भी इन्होंने नया ही सीखा था। फिर क्यों जाते हो वहां? अब तो समय काटने का प्रश्न नहीं रहा। घर में मैं हूं, रवि है। तुम समझती क्यों नहीं हो डियर? वे मुझे बाहों में भरकर कहते। वहां जाना अच्छा रहता है, कॉन्टैक्ट्स बनते हैं। सचमुच मैं कुछ भी नहीं समझ पाती थी। यह दुनिया ही मेरे लिए नई थी। यहाँ की भाषा, यहाँ के रस्मों रिवाज, यहाँ की राजनीति, सब कुछ एकदम अलग थे। अम्मा के यहाँ पहली तारीख से तीस तारीख तक घिसट कर चलने वाली जिंदगी यहाँ पंख लगाकर उड़ने लगी थी। उसकी तेज गति से बौखलाकर कभी-कभी मैं कहती, we are going too fast Yogesh. तुम्हें कोई कष्ट हो रहा है? वे पूछते। कष्ट क्या होगा, पर मेरा कॉन्शियस अलाउ नहीं करता। और फिर जरूरत क्या है? भगवान का दिया सब कुछ तो है हमारे पास। देखो डियर, ये गंभीरता से कहते, भगवान सिर्फ हमारे रहने खाने पहनने ओढ़ने की व्यवस्था करता है, बाकी हाथ पैर हमें खुद ही मारने होते हैं। बाकी और रह ही क्या जाता है? मैं भोलेपन से पूछ बैठती। वे एकदम चिढ़ जाते। समझती कुछ हो नहीं, बस जिरह करने बैठ जाओगी। अभी उस दिन दिल्ली से एक्सपर्ट आया था, एक रात में पूरी डेढ़ सौ रुपए की गटक गया। अगर तुम्हारी तरह कॉन्शियस लेकर बैठ जाऊं तो इंतजाम कहाँ से होगा, बताओ तो। और परसों बॉस आ गए थे फैमिली लेकर, डिनर पर पूरे तीन सौ का सफाया हो गया। साले घर में दाल रोटी खाएंगे पर टूर पर निकलेंगे तो मछली मुर्गे के बिना कौर नहीं तोड़ेंगे। और जाते समय पंद्रह रुपए का पेमेंट ऐसी शान से कर गए जैसे धर्मराज के बाद इन्हीं का अवतार हुआ है।
इन सालों के लिए चोरी करूं और खुद भूखा रह जाऊं, यह नहीं हो सकता। ये बात बात में साले कहने की आदत और पाल ली थी उन्होंने। सुनने में जरा अच्छा नहीं लगता था। छोटा बड़ा स्त्री पुरुष किसी का भी विचार नहीं करते थे। दो एक बार मैंने टोक दिया तो बोले, ये गाली नहीं है भाई, तुम्हारे घर में हमेशा स्त्री राज रहा है ना, इसी से तुम्हारे संस्कार इतने बोदे हो गए हैं। शायद वे ठीक ही कहते थे, पर संस्कारों से पीछा छुड़ाना इतना आसान तो नहीं होता। कितना ही मैं बचने की कोशिश करती, पर अक्सर हम लोग टकरा ही जाते। मैं उस नोक झोंक को पल भर में भूल भी जाती। मेरे लिए यह दाम्पत्य के खट्टे मीठे अनुभवों का एक नमूना भर होता, पर ये उन बातों को गांठ बांधकर मन में रख लेते थे। वह फ्रिज वाली घटना न होती तो मुझे इस बात का पता भी न चलता। रवि का पहला जन्मदिन हम लोगों ने बहुत उत्साह से मनाया था। पिछली पार्टी की तरह इस बार भी वही धूमधाम, वही साज सज्जा, वही भीड़ भाड़, वही उपहारों का ढेर। पर इस बार विशेषता यह थी कि अम्मा आई हुई थी। अम्मा, पूनम और रेणु। रेणु को देखे इतने दिन हो गए थे कि सिर्फ उसे देखने के लिए ही मैंने अम्मा को इतने आग्रह के साथ आमंत्रित किया था। योगेश तो कभी उसकी बात उठाते ही नहीं थे। वह इतने दिनों बाद आई भी तो उन्होंने जरा भी उत्सुकता नहीं दिखाई। बेटे के सालगिरह की शाही तैयारियां करते रहे, पर उसके लिए एक फ्रॉक तक लाकर नहीं दी। उन्हें इस बात का भी संकोच नहीं हुआ कि बिना किसी नाते रिश्ते के मेरी माँ उसका सारा उत्तरदायित्व तो उठाए हुए हैं। अम्मा के सामने खर्च की तो बात उठाना ही मुश्किल था, पर कृतज्ञता के दो शब्दों की अधिकारिणी तो वे थी ही। पर नहीं, योगेश के लिए तो जैसे वह विषय ही समाप्त हो गया था। उनके इतने बड़े अपराध को हम लोगों ने इतनी सहृदयता से क्षमा कर दिया था, पर अपनी मृत पत्नी के अपराधों का दंड वे उस अबोध बच्ची को दिए जा रहे थे। उसे घर में न रखने का वचन उन्होंने मुझसे बड़े कौशल से ले लिया था। चार छह दिन रहकर मेहमान चले गए तो उत्सव का वातावरण एकदम समाप्त हो गया। घर भाएं भाएं करने लगा। नन्हा रवि भी उदास हो गया। मैं दीदी कहकर पुकारती तो खोई खोई आंखों से इधर उधर देखने लगता। उसकी छटपटाहट देखकर मेरी आंखें भर भर आती और उनमें रेणु की भोली सी प्यारी सी आकृति तैर जाती। अम्मा लोगों को समीप के रेलवे स्टेशन पर बिठाकर जब ये लौटे तो रात हो चुकी थी। सोए हुए रवि को थपकियाती हुई मैं अनमने भाव से ड्राइंग रूम में बैठी थी। आठ साढ़े आठ के करीब गाड़ी का हॉर्न सुनाई दिया। रवि को सोफे में सुलाकर मैं दरवाजे में आकर खड़ी हो गई। गोविंद को आवाज दो, गाड़ी से उतरते ही इन्होंने कहा। जब तक गोविंद बाहर आ ही गया था, उसने और ड्राइवर ने मिलकर कोई भारी भरकम सी चीज गाड़ी से उतारी।
जब उसे ड्राइंग रूम में लाकर रखा गया तो मैं अपलक देखती रह गई। वह एक बेबी साइज फ्रिज था। यह क्या? लेकिन उन्होंने मुझे बोलने ही नहीं दिया। एक हाथ मेरे मुंह में रखकर दूसरे हाथ में एक कागज नचाते हुए बोले, no comments please. Cash memo देख लो, नकद दाम देकर आया हूं। ये अपने राजकुमार के लिए मेरी ओर से सालगिरह की सौगात है, इसमें कोई बेईमानी नहीं है। मैं क्या कह रही थी यह तो सुन लिया होता पहले। उनका हाथ हटाते हुए मैंने आहत स्वर में कहा, क्या कह रही थी, अब कह डालो। कुर्सी में धंसते हुए वे बोले, वैसे अब तक का तजुर्बा तो यही है कि राष्ट्र की बढ़ती हुई चरित्रहीनता पर तुम्हारा एक भाषण हो जाना चाहिए। बड़ी मुश्किल से अपने को जब्त किया मैंने। बाहर बरामदे में ड्राइवर लॉग बुक लिखवाने के इंतजार में खड़ा था। भीतर दालान में दरवाजे से कान लगाए गोविंद चाय के ऑर्डर की प्रतीक्षा कर रहा था। उन लोगों के सामने स्थिति को सहज ही रखने के उद्देश्य से मैंने धीरे से कहा, दो दिन पहले ही ले आते तो अम्मा भी देख लेती, खुश हो जाती। यही कह रही थी मैं। अरे ना बाबा, इतना बेवकूफ नहीं हूं मैं। तुम्हारे उपदेश सुन सुनकर ही कान पक गए हैं। परम पूजनीय माता जी के वचनामृत सुनने की सामर्थ्य तो बिल्कुल ही नहीं है। सोच लिया था मैंने कि अब कभी कुछ नहीं कहूंगी। अपने बच्चे को लेकर अपनी छोटी सी दुनिया में बनी रहूंगी। औरों की किसी बात में भी दखल नहीं दूंगी। लेकिन भाग भी तो मेरी परीक्षा लेने पर उतारू था। वह फ्रिज जो राजकुमार के नाम से आया था, शीघ्र ही राजा बहादुर के पेय पदार्थों से भर गया था। कंपनी के लिए यदा कदा पीने वाली इनकी दलील अब भी कायम थी, पर मुसीबत यह थी कि कंपनी अब अक्सर ही जुड़ने लगी थी। इस बार जब अम्मा आई थी तो मैंने हल्के से योगेश की शिकायत कर दी थी। उन्होंने उल्टे मुझे ही घुड़क दिया था। बोली थी, कमाऊ मर्द है, इतने दिनों तक घर से बाहर बाहर रहा है। छोटी मोटी आदतें कुछ पड़ भी गई हों तो उनका इतना हवा नहीं बनाया करते। कुछ सब्र से काम लेना सीखो। बेकार घर में कलह करने से क्या फायदा। अम्मा का यह उदार दृष्टिकोण देखकर मुझे आश्चर्य हुआ था, पर उसके मूल में कलह से बचने की भावना थी, यह मैं समझ गई। कभी लगता अम्मा से ही पूछ लिया होता कि इस सब्र की इंतहा भी है कहीं, क्योंकि घर में पीने पिलाने की माया दिनों दिन बढ़ती जा रही थी। कोई भी आयोजन उसके बिना संपन्न नहीं होता था। हर पिकनिक उसके बिना अधूरी समझी जाती थी। दो एक बार इनके साथ टूर पर गई तो देखा डाक बंगले में भी सारी व्यवस्था चुस्त दुरुस्त है। सबसे चिंताजनक बात तो यह थी कि योगेश ने इसका संबंध आभिजात्य से जोड़ लिया था। ऊंची सोसाइटी का एक भूत सा सवार हो गया था उन पर।
आए दिन पता नहीं किस किस को डिनर पर आमंत्रित करते रहते। अतिथि का मान्यवर होना जरूरी था बस। फिर ना तो डिपार्टमेंट का बंधन था, ना स्टेटस का, ना उम्र का। मुझे तो आने वालों पर हैरत होती थी, इतने सूक्ष्म से परिचय के सहारे ये लोग निमंत्रण कैसे ले लेते हैं। उस बार भी इन्होंने ऐसा ही भव्य आयोजन कर डाला था। बहाना क्या था ठीक से याद नहीं। डीजे के दामाद इंग्लैंड से लौटे थे या एसपी के छोटे भाई कनाडा जा रहे थे, ऐसा ही कुछ था। नगर के सारे गणमान्य अफसर जुट आए थे। उनके साथ थी उनकी महिमामयी पत्नियां। अपनी गौरवमयी उपस्थिति से हम लोगों को अनुग्रहित करने का भाव पूरे वक्त उनके चेहरों पर बना रहा। उन महान विभूतियों को अपने बीच पाकर योगेश तो जैसे धन्य हो गए थे। कुछ इस तरह से सबके आगे पीछे घूम रहे थे कि उनका तेज तर्रार व्यक्तित्व भी एकदम बौना लग रहा था। पता नहीं क्यों पार्टी की शुरुआत से ही मेरा मूड उखड़ गया था। इतने सारे अपरिचितों की भीड़ में मेरा दम घुट रहा था और गुस्सा भी आ रहा था। पता नहीं क्या शौक है इन्हें बड़े बड़े नामों की भीड़ इकट्ठी करने का। इस तरह का बड़प्पन बटोर कर ये अपनी किसी हीन भावना को दबाना चाहते हो शायद। कुछ तो वैसे ही मन खराब हो गया था। फिर उस रात जिस मिकदार में शराब बहाई गई उससे मेरा खून खौल उठा। उनसे कुछ न कहने की कसम खाई थी मैंने, पर लगा कि अब यह मौन व्रत तोड़ना होगा। अम्मा ने कलह न करने की सलाह दी थी। घर की शांति मुझे भी प्यारी थी, पर उसके लिए इतनी बड़ी कीमत देने को मैं तैयार नहीं थी। कल को इसी घर में, इसी वातावरण में मेरे रवि को बड़ा होना था। दूसरे दिन जब ये कुछ कहने सुनने लायक हुए तो ट्रे में सारी खाली बोतलें ले जाकर मैंने उनके सामने रख दी। यह क्या है? वे गुर्राए। कल की पार्टी का हिसाब है, मैंने शांत स्वर में कहा। लगता है कल सारे समय बैठी तुम यही हिसाब लगाती रही, तभी तो किसी से बात करने की फुर्सत नहीं थी तुम्हारे पास। उनका आक्रमण इतना अप्रत्याशित था कि मुझे संभालने में कुछ समय लगा। उससे पहले ही वे बोल उठे, क्या फायदा है तुम्हारे ग्रेजुएट होने का? सोसाइटी में ठीक से मूव होना भी तुम्हें नहीं आता। बड़ी मुश्किल से मैं कॉन्टैक्ट्स बनाता हूँ और तुम सब मटिया मेट कर देती हो। मुझे भी ताव आ गया। कॉन्टैक्ट, सोसाइटी, तंग आ गई हूं मैं इन शब्दों को सुनते सुनते। इनके लिए कोई अपनी हैसियत ताक पर नहीं रख देता। वे एकदम फुफकार उठे। शायद मैंने उनके मर्म पर चोट की थी। हैसियत की बात क्यों ले आई तुम? इसका सवाल कहाँ पैदा होता है? इसका सवाल तो सबसे पहले आता है। आदमी अपनी चादर देखकर पांव पसारे तो अच्छा लगता है।
यूं बेमतलब पैसा फूंकने में कोई तुक है? तुम्हारे खर्च में तो कोई कटौती नहीं की मैंने। वे गुर्राए। खर्च में कटौती नहीं करोगे तो क्या मैं चुप रह जाऊंगी? सब तरफ से आंखें मूंद लूंगी? मैं तुम्हारी बीवी हूं योगेश, नौकरानी नहीं। मुझे तुम्हारी आमदनी और खर्च दोनों का हिसाब चाहिए। वे तपाक से उठ खड़े हुए। देखो मैडम, आम खाने से मतलब रखो, पेड़ गिनने की जरूरत नहीं है। और उसी तेजी के साथ कमरे से बाहर निकल गए। कुछ ही क्षणों में स्कूटर स्टार्ट होने की आवाज आई। उसकी घरघराहट क्रमशः दूर होती चली गई और सारा घर एक अजीब से सन्नाटे में डूब गया। मैं मेज पर सिर टिकाए सोच रही थी, क्या यह वही व्यक्ति है जिसे भक्ति भावना से मन मंदिर में प्रतिष्ठित किया था? एक एक करके मेरे विश्वास की कितनी परतों को यह तोड़ता चला जाएगा और कब तक? घूम घाम कर ये लौटे तब भी मैं उसी तरह निस्पंद बैठी हुई थी। दिन जाने कब का ढल चुका था, पर मेरे कमरे की बत्ती किसी ने जलाने का साहस नहीं किया था। मुझे उस मना स्थिति में देखकर रवि को भी वे लोग मेरे पास नहीं लाए थे। वातावरण के तनाव को सूंघने का नौकर लोगों को अच्छा अभ्यास हो गया था। इन्होंने आते ही कमरे में रोशनी की और मेरे पास आकर बैठ गए। ठंडी हवा में घूम आने के कारण उनका मूड कुछ ठीक हो गया था, या शायद मुझे उस तरह उदास देखकर तरस आ गया हो, क्योंकि मेज पर रखे हुए मेरे हाथों को सहलाते हुए जब उन्होंने बोलना शुरू किया तो उनका स्वर काफी नरम था। देखो नीलू, वे कह रहे थे, कोरे आदर्शों के सहारे जिंदगी नहीं चलती। ये बातें सिर्फ किताबों में ही अच्छी लगती हैं। घर की सुरक्षित चार दीवारी में बैठकर इन नारों को दोहराना बहुत सरल काम है, लेकिन आदमी जब घर के बाहर निकलता है तब उसका हर कदम यथार्थ की ठोस धरती पर पड़ता है। और आज की दुनिया का सबसे बड़ा यथार्थ, सबसे बड़ी ताकत है पैसा। इस सत्य को, इस कटु सत्य को मुझसे ज्यादा अच्छी तरह कोई नहीं जानता। मेरे पास पैसा नहीं था, इसलिए जिंदगी से मुझे घिनौने समझौते करने पड़े। उन लोगों के हाथ नीलाम हो जाना पड़ा जिनका मुंह देखना तक मुझे गवारा नहीं था। अब फिर से उस इतिहास को दोहराना नहीं चाहता। जिंदगी के हाथों बहुत कुछ सहा है मैंने। मेरा वक्त अब आया है। अब मैं ब्याज समेत सारा हिसाब चुकता कर लेना चाहता हूं। बोलते बोलते वे उत्तेजित हो उठे थे। उनका हर शब्द उनके आक्रोश को, मनस्ताप को व्यक्त कर रहा था। उनकी सांत्वना के लिए कोई अच्छी सी बात मुझे कहनी चाहिए थी, पर मुझे शब्द ही नहीं मिल रहे थे। मेरी तटस्थता को उन्होंने पता नहीं किस अर्थ में लिया। वे एकदम उठ खड़े हुए और अपना अंतिम वाक्य मुझ पर फेंक कर फिर कहीं निकल गए।
एक बात मैंने बार बार कही है, आज फिर कहता हूँ, तुम इस तरह मुझे कोचा मत करो, बहुत पीड़ा होती है। मेरे अवसन्न मस्तिष्क पटल पर यह बात देर तक दस्तक देती रही। पति पत्नी के बीच जब संवाद शेष हो जाते हैं, तब दाम्पत्य जीवन कितना भयावह हो जाता है। यह बात केवल अनुभव से समझी जा सकती है, उसे शब्दों में बांधना संभव नहीं है। अनुभवों का यह कड़वा अध्याय मेरे हिस्से में भी आया। तब विवाह को पूरे तीन वर्ष भी नहीं हुए थे। केवल शारीरिक स्तर पर किसी से जुड़े रहना कितना अपमानजनक होता है, पर उन दिनों यही मेरा संबल था, सांत्वना थी। उन तक पहुंचने के लिए यही एकमात्र सेतु था। शेष सभी मोर्चों पर हम बार बार टकरा चुके थे और यह तथ्य उभर कर सामने आ चुका था कि हम दोनों में कहीं कोई सामंजस्य नहीं है। हमारी विचारधारा अलग थी, हमारी आचार संहिता भिन्न थी, जीवन के प्रति हमारे दृष्टिकोण में अंतर था और हमारे नैतिक मूल्यों में कोई समानता नहीं थी। दुख सहने की हमारी क्षमता एक सी नहीं थी, दुख भोगने की हमारी कल्पनाएं भी आपस में मेल नहीं खाती थी। इन सब बातों के निरस्त हो जाने पर केवल एक ही चीज शेष रह जाती थी। उसी चीज को, अपने दैहिक संबंधों को मैं प्राण प्रण से सहेजे हुए थी, भले ही इसके लिए मुझे अपनी अस्मिता का गला बार बार घोंट देना पड़ा हो। मेरे परिचय के छोटे से दायरे में जितने भी लोग थे, सभी उपलब्धियों की इस अंधी दौड़ में अंधाधुंध दौड़ रहे थे। व्यवसाय भिन्न थे, पर लक्ष्य एक था, धर्म एक था। पर किसी भी घर में ऐसी अशांति नहीं थी। कभी कभी मुझे हैरत होती, क्या इनके पास अपने कोई जीवन मूल्य नहीं है, या सब कुछ श्री चरणों में समर्पित कर ये महिलाएं परमहंस हो गई हैं। उनकी स्थित प्रज्ञता से मुझे ईर्ष्या हुआती। काश मैं भी उनकी तरह अपने को ढाल पाती, तब मैं भी गुनगुनी धूप में मजे में बैठकर तृप्त भाव से स्वेटर बुनती रहती। कंधा से कंधा मिलाकर इनके साथ दौड़ नहीं पाती तो कम से कम थके हुए तलवे तो सहला ही देती। कभी कभी लगता घर परिवार से कटकर एकदम अकेले पड़ गए हैं ये, इसी से पहाड़ी नदी की तरह निर्बाध बहे जा रहे हैं। तब इनके भाइयों को पास बुलाने की बात मेरे मन में आई थी। अपने विद्यार्थी जीवन में जिन समस्याओं से इन्हें जूझना पड़ा था, वे ही समस्याएं अब और भी विकराल रूप में उन बच्चों के सामने थी। पर मेरे प्रस्ताव का एक भी शब्द इन्हें मान्य नहीं हुआ। बोले, पैतृक संपत्ति का सारा अधिकार मैंने छोड़ दिया है, इससे बड़ा उपकार मैं नहीं कर सकता। जितनी बड़ी पैतृक संपत्ति थी उतना ही बड़ा यह उपकार था।
बचपन में माँ जी की मृत्यु के बाद मौसी जी ने ही इन्हें अपने आंचल की छाह में लिया था। उनकी ममता की प्यास बुझाई थी। बहुत इच्छा होती थी मेरी कि अब बुढ़ापे के कुछ दिन वे हमारे यहाँ बिताएं, हम उनकी सेवा करें। बेटे का वैभव देखकर निश्चय ही उनकी आंखें जुड़ा जाती, पर मौसी का नाम लेना भी उन्हें गवारा नहीं था। ससुराल के खेमे में जाकर मातृ स्वरूपा मौसी भी पराई हो गई थी। अब तक का मेरा अनुभव यह था कि दुख मनुष्य को संवेदनशील बना देता है, पर योगेश को देखकर लगा कि दुख इनकी संवेदनशीलता को और कुंद कर गया है। नए संबंध बनाने और पुरानों को छोड़ने में उन्हें विशेष कष्ट नहीं होता। प्रथम प्रेम के ज्वार में उनके स्वभाव की यह विशेषता मैंने लक्ष्य नहीं की थी, पर अब बहुत स्पष्ट रूप से इस बात को अनुभव कर रही थी कि प्रयोजन समाप्त होते ही ये बड़ी आसानी से किनारा कर लेते हैं। पहले घर को छोड़ा, फिर मौसी, फिर ताऊ जी, गीता, रेणु और अब शायद मेरी बारी थी। हाँ, शायद अब मेरी बारी थी, क्योंकि बहुत दिनों से उन्होंने मुझे अपनी परेशानियों में, योजनाओं में साझीदार बनाना छोड़ दिया था। इसके लिए उन्हें दोष भी नहीं दिया जा सकता। उनकी सारी उठापटक को मैं बहुत तटस्थ भाव से लेती रही थी। ट्रांसफर, प्रमोशन या पोस्टिंग के लिए होने वाली भागम भाग मेरी समझ में नहीं आती थी। इन्हें जीवन मरण का प्रश्न बना लेना मुझे अजीब सा लगता था। स्वयं ही समस्याओं को जन्म देकर उनके लिए रातों को जागते रहना पागलपन प्रतीत होता था। नीचे से लिफाफे लेकर ऊपर को सरकाना उतना ही हास्यास्पद था जैसा कि छोटे झूठ को छिपाने के लिए बड़ा झूठ बोलना। इन सब की अनिवार्यता मेरी समझ में नहीं आती थी और उनके औचित्य से मुझे इनकार था। दरअसल बीवी के रूप में उन्हें दरकार थी एक गुड़िया की, जो शो केस की तरह सजी हुई घर में चुपचाप बैठी मुस्कुराती रहे। दुर्भाग्य से मैं उनके पल्ले पड़ गई थी, पर ईश्वर योगेश के प्रति बहुत कृपालु थे। भाग्य ने जब जब उन्हें किसी बात से वंचित करना चाहा, ईश्वर ने तुरंत ही दूसरा प्रावधान कर दिया। शायद इसीलिए सीमा के पिताजी रिटायर्ड डीआईजी की हैसियत से अपने पुराने शहर में लौट आए। आते ही उनका योगेश की वीआईपी लिस्ट में शामिल होना तो जरूरी था ही, उनकी कोठी की मरम्मत का काम भी योगेश ने अपने सिर ले लिया। इस अयाचित कृपा से इतने निहाल हो गए वे लोग कि कोठी के दरवाजे हम लोगों के लिए स्वागत का द्वार बन गए।
मेरी तो उन लोगों से विशेष पटरी बैठी नहीं, पर ये तो जैसे वहीं के होकर रह गए। अपनी गाथा सुनाने के लिए मिसेस कुमार को योगेश जैसा धैर्यवान श्रोता और कहाँ मिलता। अवकाश प्राप्ति के बाद भी उनके आर्थिक स्तर में विशेष अंतर नहीं आया था, पर नौकरी के जमाने का रोब दाब उन्हें आसानी से भूलता नहीं था। कहाँ तो यह हाल था कि गाड़ी में पेट्रोल भी कभी अपने पैसे से नहीं डलवाया और अब सब्जी वाला तक मुंह उठाकर पैसे मांगता है। पहले बस, टैक्सी, स्कूटर, रिक्शा दरवाजे पर घंटों बिना चूं चपड़ किए खड़े रहते थे। अब दो कौड़ी का तांगे वाला भी आंखें दिखाता है, मोल भाव करता है। शहर में पिक्चर कहाँ कौन सी लगी है, इसके लिए कभी पेपर देखने की जरूरत नहीं पड़ी। वे लोग स्वयं फोन करके बतलाते थे। उनकी सीटें रिजर्व रहती थीं और पहुंचते ही मैनेजर स्वयं अदब से स्वागत करता था। बच्चे भी जाते तो शान से जाते, आगे पीछे सिपाही लेकर जाते, खुद जाते और दोस्तों को भी ले जाते। अब तो टिकट के लिए लाइन में खड़ा होना इतना अपमानजनक होता है कि सीमा विवेक ने पिक्चरें देखना ही छोड़ दिया है। योगेश केवल मिसेस कुमार की विगत गौरव गाथा सुनकर ही नहीं रह जाते, उन्हें उसी शानो शौकत से, रोब दाब से शहर में बाजार में घुमा भी लाते। इसीलिए योगेश उनके लिए दैहिक जरूरत की चीजों में शुमार हो गए और कोठी में जाते जाते योगेश पर ऐसा रंग चढ़ा कि वे एकदम ही बदल गए। दिन भर आंकड़ों की जोड़ बांकी करने वाला यह आदमी एकदम मीना कुमारी और मेहंदी हसन की गजलों का फैन हो गया। अंग्रेजी साहित्य से उनका परिचय जेम्स हेडली चेज तक ही सीमित था, पर अब अक्सर उनके मुंह से वाल्ट विटमन, पर्ल बक या मॉम का नाम सुनाई दे जाता था। उन्हें रमी से एकदम नफरत हो गई थी और अब वे ब्रिज और बैडमिंटन धड़ल्ले से खेलने लगे थे। कैक्टस की बीसों किस्में उन्हें याद हो गई थीं। कहाँ तो घर में गाय रखना भी उन्हें गवारा नहीं था, देहाती सा लगता था। पर अब जफराबादी भैंस का रूप गुण बखान करते अघाते नहीं थे। यह परिवर्तन अनायास ही नहीं आया था, उसके पीछे भी एक कारण था जो मुझसे छिपा नहीं था। वह हमारे विवाह की चौथी वर्षगांठ थी। सुबह से तो कुछ भी याद नहीं था। दोपहर में ड्राइंग रूम की सफाई करने गई तो तारीख बदलते हुए अचानक ध्यान आ गया। रोल्ड गोल्ड के उस खूबसूरत कैलेंडर को हाथ में लिए मैं देर तक खड़ी रह गई। मन हुआ फोन करके इन्हें याद दिला दूं। रिसीवर उठाया भी, पर तुरंत नीचे रख दिया। सोचा क्या सचमुच इन्हें भी याद न रहा होगा। सुबह घड़ी में चाबी देते समय तो तारीख पर दृष्टि पड़ ही जाती है, क्या पता जानबूझकर ही चुप रह गए हों। वैसे भी दोनों पक्षों में अब पहले का सा उत्साह कहाँ रह गया है।
पहली सालगिरह हमने अम्मा के यहाँ मनाई थी, तब रवि कुल पंद्रह दिन का था। ये आठ दस दिन पहले ही उसे देखकर गए थे, दोबारा आने का प्रश्न ही नहीं था। अम्मा ने सुबह खीर पूड़ी बनाई थी और पूनम मेरे लिए एक कार्डिगन ले आई थी। खा पीकर हम लोग आराम से लेटे थे कि दोपहर में अचानक ये आ धमके। अम्मा की तो खुशी का ठिकाना ही न रहा। उतनी सी देर में उन्होंने एक छोटा मोटा आयोजन कर डाला। दूसरी सालगिरह पर हम लोग अपने घर में ही थे। तब भी सालगिरह के नाम पर एक अच्छा खासा हंगामा हो गया था। हमने केवल अपने समवयस्क जोड़ों को आमंत्रित किया था, इसलिए पूरी शाम हास्य विनोद के वातावरण में डूबी रही। ये मेरे लिए बड़ी प्यारी सी मस्टर्ड कलर की कांचीवरम लाए थे। उस उपहार से भी ज़्यादा मन को भा गई थी इनकी सहृदयता। मेरी पसंद का, इच्छाओं का सम्मान करते हुए उस दिन पेय पदार्थों का एकदम बहिष्कार कर दिया था। मेहमानों में कई शौकीन थे, वे कुनमुनाए भी, पर शिकायत का स्वर गीत संगीत में डूब गया और पार्टी सफल रही। पिछले वर्ष हम लोग मांडव चले गए थे। रूपमती बाज बहादुर की प्रणय स्थली में एक दिन बिताना काव्यात्मक लगा था। दैनंदिन एक रास्ता से दूर निकल आए थे हम लोग, तो थोड़ा एक दूसरे के समीप आ सके थे। पूरी दोपहर में फोन से कान लगाए बैठी रही। यही लगता रहा कि याद आते ही ये रिंग करेंगे, परेशान हो जाएंगे कि अब इतनी सी देर में क्या कुछ हो सकेगा। फिर हम दोनों मिलकर एक नया पर्याय ढूंढ लेंगे। एक खट्टी मीठी स्मृति उसकी भी बनी रहेगी। शाम पाँच बजे फोन आया तो पर मिश्रा बाबू का, यही बताने के लिए कि साहब बड़े साहब के साथ कहीं बाहर निकल गए हैं, देर से लौटेंगे। निराशा तो हुई, पर याद आ गया इंक्वायरी के सिलसिले में आज बॉस को आना था। ये कुछ परेशान भी लग रहे थे, बेचारे भूल गए होंगे। सारी शंका कुशंकाओं को गुड़ी मुड़ी करके दूर फेंक दिया और किचन में चली आई। सोचा आज अच्छा सरप्राइज देंगे। पंडित को साथ लेकर मैंने उतनी देर में कितना कुछ बना लिया। कटहल के कोफ्ते, भरवा करेले, बूंदी का रायता, दम आलू, पुलाव। कुछ ही दिनों पहले किसी महिला पत्रिका से एक पाक विधि उतारी थी, पिस्ता पुडिंग या ऐसा ही कुछ नाम था। कॉपी सामने रखकर वही प्रयोग कर डाला। डोंगे को ठंडा करने के लिए फ्रिज में रख दिया। फिर मेज की ओर ध्यान दिया। रोज वाला फ्लावर पॉट उठाकर अलमारी से नया पीतल वाला निकाला। नई तरह से फूलों की सज्जा की। चांदी के धूपदान में अगरबत्तियां सजा दी। टेबल पर नए मैट्स बिछाए। एकदम किसी विशेष अवसर का सा वातावरण लग उठा।
बाहर आकर मैंने रवि को तैयार किया। अभी पंद्रह दिन पहले ही उसका जन्मदिन मनाया गया था। वही नया वाला सूट उसे पहनाया। गुलाबी रंग की चंदेरी साड़ी मैंने पहन ली। मोतियों की एक लड़ी माला गले में डाल ली। बालों में गुलाब का एक बड़ा सा फूल लगा लिया और रवि को लेकर ड्राइंग रूम में आकर बैठ गई। मैं व्यग्रता से उनकी बाट जोह रही थी और घड़ी का कांटा पल पल आगे सरकता जा रहा था। आठ बजे रवि सो गया और मैं उसे उन्हीं नए कपड़ों में ही सुलाकर ड्राइंग रूम में लौट आई और एक पुस्तक लेकर बैठी रही। नौ बजे लगा कि पंडित कुछ अनमना सा लग रहा है। उससे एक कप चाय बनवाकर पी और उसे विदा कर दिया। फिर अपनी बुनाई लेकर बैठी रही। दस बजे उठकर किचन में गई। एक बार सब कुछ फिर से गर्म किया और आकर बैठ गई। ट्रांजिस्टर की सुई इधर से उधर घुमाती रही। आखिर उसे भी बंद कर दिया। वैसे भी ग्यारह बज चले थे। कहीं से भी ढंग का कुछ नहीं आ रहा था। और फिर वह परिचित हॉर्न सुनाई दिया। चौकीदार ने उठकर गेट खोला। मैं एक मुस्कुराहट ओढ़कर दरवाजे पर आकर खड़ी हो गई। गुस्सा तो खूब आ रहा था, पर किसी प्रकार की चकचक से मैं आज की शाम बेरंग नहीं करना चाहती थी। सॉरी डियर, इन्होंने आते ही कहा, बहुत देर हो गई ना? और यह कहते हुए वे सीधे भीतर निकल गए। मैं विमूढ़ सी वहीं ड्राइंग रूम में खड़ी रह गई। इनके साथ ही साथ कमरे में एक मंद सुगंध इठलाती चली आई थी और मैं जानती थी कि बड़े साहब से उसका कोई संबंध नहीं है। ये कमरे में कपड़े बदल रहे थे। दरवाजे पर खड़े होकर मैंने पूछा, खाना लगाऊं या अभी देर है? हाँ हाँ लगाओ, और देर क्या होगी, ग्यारह बज गए हैं भाई। मैं खाना लगा रही थी तभी ये आकर बैठ गए। ब्यूटीफुल, इन्होंने फूलदान को गोल गोल घुमाते हुए कहा और शुरू हो गए। मैं सांस रोके व्यंजनों की प्रशंसा के लिए कान लगाए रही। इन्हें मनपसंद खाना मिल जाए तो सारा गुस्सा परेशानी उड़नछू हो जाती है, पर वे कुछ भी खा नहीं रहे थे, बस प्लेट में चम्मच इधर उधर चला रहे थे। कहीं से खाकर आए हैं? मैंने धीरे से पूछा। हाँ, सीमा ने फिश कटलेट्स बनाए थे, कुछ ज्यादा ही खा गया। घर पर कभी बनते नहीं है ना। सीमा के यहाँ गए थे? हाँ हाँ, अब जैसे उन्हें होश आया। अरे विवेक का फोन आ गया था, दिल्ली से दो तीन नए एलपी लेता आया है। मुकेश के गीत हैं, एक लता की पसंद के गानों की है।
एक शायद बीटल्स संगीत है, वह तो कुछ अपनी समझ में नहीं आया। और इसी तरह वह कुछ देर तक नए रिकॉर्ड्स के बारे में बोलते रहे। फिर गुलाब की दो तीन वैरायटीज के बारे में बताया, जो मिसेस कुमार ने अपनी चंडीगढ़ स्थित बहन से मंगवाई है। फिर यह शुभ सूचना दी कि टाइफून कुमार साहब का अल्सेशियन के लिए एक साथी की तलाश है। कुमार साहब ने खुद कहा है तलाशने के लिए। वे धुआंधार बोलते जा रहे थे और मैं एक टक उनकी ओर देखे जा रही थी। जब भी ये वहां होकर आते थे, इसी तरह अनवरत बोलते रहते और मुझे बार बार लगता रहता कि ये वह बात नहीं कह पा रहे हैं जो बार बार उनके होठों से बस फिसलना ही चाहती है। तुम खा चुकी? इन्होंने एकदम से पूछा। बस खत्म ही कर रही हूँ, उठो तुम, मैंने कहा और ये ऐसे उठ गए जैसे प्रतीक्षा में ही हूँ। मैंने किसी तरह अपना खाना गले से उतारा और राहत की सांस ली। बचा हुआ खाना फ्रिज में रखने जा रही थी, तब देखा पिस्ता पुडिंग मेरा मुंह चिढ़ा रहा था। बाएं हाथ का तकिया बनाए ये अपनी प्रिय आराम कुर्सी पर लेटे थे। दाएं हाथ में सिगरेट झूल रही थी और पैर किसी धुन पर ताल दे रहे थे। डबल बेड, गोदरेज सेफ और ड्रेसिंग टेबल आदि के बाद कमरे में मुश्किल से चलने फिरने की जगह बच पाती थी। पर घर कैसा भी हो, मुझे बेडरूम में इस कुर्सी की जगह निकालनी ही पड़ती थी। अक्सर पहले वाले दिनों में जब ये सोने से पहले सिगरेट लेकर आराम कुर्सी पर जम जाते तो मैं वहीं फर्श पर उनके घुटनों पर सिर टिकाए बैठी रहती। पता नहीं कैसी कैसी कितनी कितनी बातें कर डालते थे हम लोग। कई बार बात होती भी नहीं थी। चुपचाप एक दूसरे के सामीप्य को जीते हुए हम निस्पंद बैठे रहते। पिछले बहुत दिनों से इस सामीप्य सुख का अनुभव नहीं लिया था मैंने। बहुत मन हुआ कि वहीं अपनी पुरानी जगह पर जाकर बैठ जाऊं, पर अभ्यस्त पैर पलंग की ओर ही मुड़ गए। वहीं से पलंग की पाटी पर अपना चेहरा टिकाए मैंने कहा, सुनो। आंखों में प्रश्न भरकर उन्होंने मुझे देखा। एक बात कहूं? कहो, बुरा तो नहीं मानोगे? वे कुछ देर चुप रहे, फिर बोले, तुम्हारी बातों का बुरा मानना मैंने अरसे से छोड़ दिया है। अंदर तक चुप गया जैसे। क्या यही व्यक्ति था जिसने अभी आधा घंटा पहले घर में घुसते ही मुझे डियर कहकर संबोधित किया था? क्या सचमुच ही अब उस शब्द के साथ केवल औपचारिकता या आदत ही रह गई है? नीलम नहीं कहा, डियर कह लिया।
तुम कुछ कह रही थी? बात जो कहनी थी उसके लिए पहले मुझे बहुत संकोच हो रहा था, पर अब सोचा जब सामने वाला इतना निर्लिप्त है तो संकोच कैसा। मैं सीमा के विषय में कह रही थी। उनकी निर्लिप्तता एकदम समाप्त हो गई। प्रश्नांकित चेहरा लिए वे एकदम सीधे होकर बैठ गए। मैं कुछ कहूं तो तुम मुझे गंवार या ईर्ष्यालु मत समझना। तुम पुरुष हो, विवाहित हो, लोकापवाद तुम्हारे लिए कोई समस्या नहीं है, पर सीमा लड़की है, ज्यादा कुछ समझने बूझने की उम्र भी उसकी नहीं है, फिर वह कुंवारी लड़की है, लोगों की चौकस निगाहों से वह बच नहीं सकती। कल यही बातें उसके विवाह में बाधा बन सकती हैं। वे कुछ देर चुप रहे, फिर धीरे से बोले, तुम क्या समझती हो, यह बात मेरे मन में कभी आई ही नहीं। फिर भी, हाँ फिर भी, फिर भी वहां जाने से अपने को रोक नहीं पाता हूँ। अब चुप रहने की बारी मेरी थी। जानना चाहती हो मैं वहां क्यों जाता हूँ? मैंने केवल उनकी ओर देख लिया, कहा कुछ नहीं। वहां जाता हूं मैं अपने ही खालीपन को भरने। जो चीज मुझे यहाँ घर में नहीं मिल पाती है, मैं उसे पाने की आशा में वहां जाता हूँ। वे इतने सपाट स्वर में यह बात कह गए जैसे उन्होंने अभी थोड़ी देर पहले फिश कटलेट के बारे में कहा था। क्या नहीं मिलता है तुम्हें घर में? किस चीज की आशा में जाते हो वहां? मैंने क्षीण स्वर में कहा। वे पुनः अपनी उसी मुद्रा में लेट गए। बची हुई सिगरेट ऐश ट्रे में डालकर उन्होंने नई सिगरेट जलाई और आराम से कश लेने लगे। मैं अधीरता से उनका सारा क्रियाकलाप देखती रही, सांस रोके उनके उत्तर की प्रतीक्षा करती रही, पर उन्हें यूं अपने में व्यस्त देखकर आखिर पूछ ही लिया, तुमने मेरी बात का उत्तर नहीं दिया। देखो नीलम, उन्होंने इत्मीनान से कहना प्रारंभ किया, जब पूछ ही रही हो तो सुनने की शक्ति भी तुम में होगी ही, यही सोचकर बोल रहा हूं। एक बात तुम्हें बता दूं, आदमी सिर्फ खाने और सोने के लिए घर में नहीं आता। घर से उसे और भी अपेक्षाएं होती हैं, विशेषकर पत्नी से। मैं बहुत पिछली बातों में नहीं जाऊंगा, क्योंकि एक गिनाने बैठूंगा तो हजार निकल आएंगी। मैं सिर्फ आज की बात कहूंगा। तुम्हें मालूम था आज ऑफिस में इंक्वायरी है, बॉस स्पेशली उसी कारण से यहाँ आए थे। चिंता के कारण पिछली दो रातों से मैं ठीक से सो भी नहीं पाया हूँ। फिर भी न तुमने सुबह ही कुछ व्यग्रता प्रदर्शित की, न वापस आने के बाद ही कुछ पूछा। बस आते ही खाना परोस दिया और तुम्हारे कर्तव्य की इतिश्री हो गई। और यह लड़की सीमा, जिसमें तुम्हारे विचार से कुछ समझने बूझने की ताकत नहीं है, बराबर दो दिन से मेरा साहस बनाए हुए है।
सुबह भी उसने फोन करके मुझे गुड लक दिया था और ताकीद कर दी थी कि शाम को हर हालत में मैं वहां जाकर उसे सब बताऊंगा। मैं तो समझता हूँ यह उसकी शुभकामनाओं का ही परिणाम है कि सब कुछ ठीक से निपट गया, और इसकी खुशी जितनी उसके चेहरे पर थी उतनी तो मेरे मन में भी नहीं थी। आठ बजे से पहले मैं सर्किट हाउस से निकल नहीं पाया था तो वह नर्वस हो गई थी। बराबर फोन से कान लगाए बैठी थी। एक अनजान लड़की मेरे मसलों में इतनी दिलचस्पी लेती है और मैं नहीं लेती, यही कहना चाहते हो ना? लेकिन ताली एक हाथ से नहीं बजती। सुंदरपुर वाला केस इतना गंभीर, महत्वपूर्ण और पेचीदा है, यह बात सिर्फ सीमा को ही बताई गई थी। मुझे भी तो बता सकते थे तुम। उससे फर्क क्या पड़ना था? क्या इससे पहले कभी बताया नहीं? पर तुम्हारे पास देने को क्या, सिर्फ उपदेश उलाहने, जबकि सीमा धीरज देती है, सलाह देती है, सांत्वना देती है। तुम्हारे सामने बैठकर लगता है मैं सबसे निकृष्ट व्यक्ति हूं, जबकि सीमा के साथ दो घड़ी भी रह लूं तो एक आत्मगौरव की अनुभूति होती है। अपनी ही नजरों में ऊंचा उठ जाता हूं मैं, क्योंकि उसकी आंखों में होती है श्रद्धा, आस्था, आदर, विश्वास और शायद प्यार भी। हाँ नीलू, प्यार भी होता है उन आंखों में। वह प्यार करती है नीलू, और तुम सिर्फ आलोचना करती हो। यही फर्क है तुम दोनों में, और बहुत बड़ा फर्क है। उनका एक एक शब्द वज्राघात की तरह मेरे मन मस्तिष्क को संज्ञा शून्य करता चला गया। प्रस्तर मूर्ति सी जड़ होकर रह गई मैं। जब कुछ चेत हुआ तो मैंने अपनी सारी शक्ति बटोर कर कहा, योगेश, जिस दिन तुम्हें ऐसा लगे कि तुम सीमा के बिना नहीं रह सकोगे तो मुझे निसंकोच बता देना। मैं एक क्षण का भी विलंब नहीं करूंगी, चुपचाप रास्ते से हट जाऊंगी। वे अपनी जगह से उठ आए और मेरे पास आकर खड़े हो गए। उनके देह की परिचित गंध सिगरेट की गंध के साथ एकाकार हो मुझे मोहाविष्ट सी करने लगी। नीलम, वे दूरस्थ स्वर में बोले, बहुत आभारी हूं मैं। मुझे यह सब कहने के लिए तुमने मजबूर नहीं किया। Really I am grateful. यह उपहार था उनका विवाह की चौथी वर्षगांठ पर मेरे लिए, और सचमुच मैंने एक क्षण की भी देर नहीं की। बस कानून ने जितना समय लिया उतना ही, और देर होने का प्रश्न ही नहीं था। समय लगता है घर खड़ा करने में, उसे बसाने में, सजाने संवारने में, बिखरी ईंटें ढोने में वक्त ही कितना लगता है। बच्चों के लिए, खासकर रेणु के लिए बहुत डर हो रहा था, पर कस्टडी मिलने में जरा भी परेशानी नहीं हुई। उनकी ओर से कोई आग्रह था भी नहीं।
उन्हें उनकी वांछित स्वतंत्रता देकर मैंने दोनों बच्चों को अपने पास रख लिया। बड़े मामा जी तो बल्कि बहुत नाराज भी हुए। बोले, इस बला को तू अपने साथ क्यों ले आई है? जिसकी है उसे भुगतने दे। पर वह बला तो नहीं थी, वह जीती जागती गुड़िया रेणु थी। उसे एक घर चाहिए था और उसके लिए दुनिया में सिर्फ एक घर था मेरा। घर नहीं जाएंगे क्या भाई साहब आज? मैंने चौंक कर सिर उठाया। खिसियानी सी मुद्रा लिए गणपत टेबल के पास खड़ा था और घड़ी का कांटा साढ़े पांच को पार कर गया था। सॉरी गणपत, देर हो गई, पर भले आदमी जरा पहले ही आवाज दे ली होती। अच्छा नहीं मालूम देता साहब, आप काम में थे। दिया बत्ती से पहले बड़े साहब के यहाँ जाना है, नहीं तो डिस्टर्ब ना करता अभी। उसकी अंग्रेजियत पर मुस्कुराते हुए मैंने अपनी मेज देखी। सामने फाइल खुली पड़ी थी और नोट पैड पर पेन से जाने क्या क्या गोद रखा था मैंने। ठीक ही तो कह रहा था बेचारा, बहुत काम में थी मैं। मुझे डिस्टर्ब करने के लिए बार बार माफी मांग रहा था और मैं देर हो जाने के कारण बार बार लज्जित हो रही थी। अच्छा खासा क्षमा पर्व मनाते हुए मैं दफ्तर से बाहर निकली। सुबह ऑटो रिक्शा में पैसे फेंक दिए थे। अब शाम को भी वैसा ही शाह खर्च बनना संभव नहीं था। चुपचाप बस स्टॉप की राह ली। स्टॉप पर आकर खड़ी हुई ही थी कि सामने से कौशल आता दिखाई दिया। जिस किसी दिन देर हो जाती है, यह शख्स जरूर टकराता है। उसका बैंक अक्सर इसी समय बंद होता है। चल रही हैं? पास आते ही उसने स्कूटर धीमा करके पूछ लिया। ओह नो, थैंक्स, आज जरा कुमुद के यहाँ जाने का प्लान है। जल्दी में जो भी नाम याद आया मैंने धड़ल्ले से बोल दिया। अभिवादन में हाथ हिलाता हुआ वह चला गया और मैंने राहत की सांस ली। जनाब बन्नू मामा के साले साहब हैं, इनकी लिफ्ट को नकारते भी तो नहीं बनता। फिर जब घर तक कोई छोड़ता है तो चाय के लिए भी कहना पड़ता है। यह भला आदमी कभी मना भी नहीं करेगा। शायद इसके सामने भी मेरी ही तरह रिश्तेदारी का तकाजा हो। एक कप चाय पीकर कोई चुपचाप चला भी जाए तो गनीमत है, पर यह तो जमकर बैठ जाएगा और फर्राटे से शुरू हो जाएगा। बोलने के लिए किसी विषय का विधि निषेध इसके पास नहीं है। पता नहीं बीबी भी हफ्तों कहाँ गायब रहती है। कभी घर जाने की जल्दी भी इसे नहीं होती। अम्मा कौशल की अनन्य और एकमात्र श्रोता हैं। अभी उस दिन महाशय जी बड़े इत्मीनान से अम्मा को बता बैठे कि योगेश सस्पेंड हो गए हैं और तीन महीने से घर में बैठे हुए हैं। यह बात मुझे बहुत पहले ही पता चल गई थी, पर मैंने अम्मा को हवा नहीं लगने दी, क्योंकि अम्मा की प्रतिक्रिया क्या होगी मैं जानती थी, और वही हुआ। कौशल से खबर मिलते ही हाथ धोकर मेरे पीछे पड़ गई।
उनकी इच्छा थी कि मैं योगेश को पत्र लिखूं, सांत्वना का पत्र, अपनी ओर से हर संभव सहायता का आश्वासन दूं। मैंने यह कहकर पीछा छुड़ाना चाहा कि मुझे पता नहीं मालूम है, तो अब उनकी यही रट है कि कौशल को मालूम होगा, उससे पूछ लो। अब हर तीसरे दिन पूछती हैं, कौशल मिला था? इसीलिए वह मिलता भी है तो मैं कन्नी काट जाती हूँ। वैसे सस्पेंशन की बात सुनकर मुझे दुख चाहे हुआ हो, आश्चर्य बिल्कुल नहीं हुआ था। एक ना एक दिन वह होना ही था, क्योंकि जीवन में और ऊंचा उठने की होड़ में कई बार ये विवेक का धरातल छोड़ देते थे। सीमा का अनुकूल साथ पाकर उनका कारोबार और बढ़ा ही होगा, इसकी सहज कल्पना की जा सकती थी। किंतु मनुष्य जितनी अधिक ऊंचाई से गिरता है, चोट उतनी ही अधिक लगती है। व्यवहारिक संदर्भ में हम एक दूसरे से कट गए थे, पर उस चोट को मैंने भी अनुभव किया था। किसी भी आघात को सहने की उनकी अक्षमता का स्मरण कर मैं चिंतित भी हुई थी, पर मन ही मन उस चिंता को समो लेने के अतिरिक्त मैंने कुछ नहीं किया। करना संभव ही नहीं था। हम लोगों का रिश्ता कुछ ऐसा नाजुक हो गया था कि मेरा कोई भी प्रयास गलत ही समझा जाता। योगेश उसे उपहास ही समझते, अपने दुर्दिन का क्रूर उपहास। परंतु अम्मा को यह समझाना भी तो कितना कठिन है। दूर से देखा अम्मा बरामदे में ही कुर्सी लगाए बैठी हुई थी। मेरा माथा ठनका। इस समय तो अम्मा को किचन में होना चाहिए था। अम्मा के घर में होने का यही तो सुख है। दिन भर बच्चों की चिंता नहीं रहती और शाम को घर लौटने पर गर्मा गर्म चाय नाश्ता मिल जाता है। सीढ़ियां चढ़कर मैं उनके सामने से होकर अंदर चली आई, पर वे वैसी ही बैठी नहीं। मेरा यह भ्रम भी टूट गया कि वे मेरे देर से आने के कारण चिंतित हैं। घर भी एकदम सुनसान था, बच्चों का कहीं अता पता नहीं था। कमरे में देखा, टेबल पर मेरा दिया हुआ होमवर्क भी उन्होंने छुआ नहीं था। शायद दोपहर से ही खेलने निकल गए थे। अब कुछ कहूंगी तो अम्मा उल्टे मुझे ही डांटेंगी, तू माँ है या दरोगा, दिन भर बच्चों के सिर ही चढ़ी रहेगी। पूनम रानी भी घर में नहीं थी शायद, नहीं तो इस समय रेडियो के साथ उनकी अक्षय जुगलबंदी जरूर सुनाई दे जाती। कपड़े बदलकर किचन में आई, देखा वहां भी मामला ठंडा था। मन खराब हो गया। चुपचाप सारा गुस्सा पीकर गैस जलाई और चाय का पानी चढ़ाकर बाहर आई। अम्मा सड़क को घूरती हुई वैसी ही चुपचाप बैठी हुई थी।
अम्मा, चाय लोगी? मैंने पूछा। ले लूंगी, उनका मरा सा जवाब आया। हतोत्साहित होकर मैं किचन में चली आई। पानी मेरी राह ही देख रहा था। चाय, शक्कर तथा दूध मिलाकर उसे खौलाया, छानकर प्यालों में डाला, फिर अलमारी खोलकर चार नमकीन बिस्किट निकाल लिए और ट्रे में सारा सामान लेकर मैं बरामदे में चली आई। बच्चे नजर नहीं आ रहे? बिस्किट कुतरते हुए मैंने बहुत सहज भाव से पूछ लिया। सर्कस गए हैं। सर्कस? क्या पूनम के साथ गए हैं? मैंने अविश्वास के स्वर में पूछा, क्योंकि पूनम बच्चों को पिक्चर तो ले जा सकती है, पर सर्कस असंभव। सामने मेहता साहब के बच्चे जा रहे थे, उन्हीं के साथ भेज दिया। अम्मा ने शांत स्वर में जवाब दिया। बहुत गुस्सा आया मुझे। भला अम्मा को ऐसी क्या जल्दी पड़ गई थी, उठाकर हर किसी के साथ भेज दिया। मेहता साहब के बच्चों में श्रीकांत भी है, गोलू भी है और रेणु भी। अब सच, अम्मा तो कभी कभी कमाल कर देती हैं। मैं तो खुद कल का कार्यक्रम बना रही थी, पर बहुत बेसब्र होते जा रहे हैं दोनों। मैंने किसी तरह अपने को जब्त करते हुए कहा। उन्होंने कुछ नहीं कहा रे, मैंने ही जिद करके भेजा है। अम्मा अब एकदम सतर्क होकर बैठ गई थी। मुझे बोलने का अवसर दिए बिना ही बोल उठी। आज मेजर साहब का फोन आया था। क्या? मुकुल को गोली लगी है। गोली? मेरी ऊपर की सांस ऊपर ही रह गई। कप हाथ से छूटते छूटते बचा। हाँ, डाकुओं के साथ एक मुठभेड़ में घायल हो गया है। पांव में गोली लगी है। उन लोगों को आज ही खबर मिली है। मिलते ही उन्होंने हम लोगों को फोन किया था। कब? दोपहर में? हाँ, फोन मिलते ही यह छोकरी तो वहीं रोने बैठ गई। मिसेज राजू दौड़ी दौड़ी मुझे बुलाने आई थी। बड़ी मुश्किल से उसे घर तक ला पाई मैं। फिर फिर क्या, हम दोनों मेजर साहब के यहाँ चली गईं। उसे अकेली कैसे भेज देती? मेरा वैसे भी जाना जरूरी था। बच्चों की समस्या थी, इतना सा मुंह बनाए बेचारे घर में बैठे रहते, इसलिए उन्हें बाहर भेज दिया। पूनम क्या अभी तक वहीं है? हाँ, उन लोगों ने ट्रंकाल लगाया हुआ है। मैं तो तेरी वजह से चली आई। घर में ताला देखती और लोग बाग उल्टा सीधा कुछ बताते तो तू घबरा जाती। प्लेट में पड़े बिस्कुटों को टुकुर टुकुर ताकते हुए मैं चुपचाप बैठी रही। सारी भूख ही एकदम समाप्त हो गई थी। उसका मन सुबह से ही गिरा गिरा सा हो रहा था। अम्मा कहती जा रही थी, ऐसा अक्सर होता है, अपना कोई कष्ट में हो तो मन को संकेत मिल जाता है। इसीलिए तो इतनी चिड़चिड़ी हो रही थी सुबह, जो मुंह में आया बके जा रही थी।
नहीं तो भला तेरे साथ कभी ऐसी बदजबानी की है उसने। मैं एकदम उठ खड़ी हुई। अम्मा, थोड़ी सी खिचड़ी बना लेती हूँ, बच्चे आएंगे तो एकदम भूखे होंगे। किचन में आकर बड़ी देर तक खटर पटर करती रही मैं। अम्मा के पास दोबारा जाने का साहस नहीं था। वही सुबह वाला प्रसंग फिर से छिड़ जाने का डर था और एक शंका बार बार मन में चक्कर काट रही थी। मुकुल को गोली लगी है, कैसे लगी है, कहाँ लगी है, उसका भविष्य अब क्या होगा? ये शंकाएं स्वभावतः ही मन में उठी थी, पर भूल से भी मैं उन्हें शब्दों में बांधना नहीं चाहती थी। घर में तूफान आ जाता। बच्चे यथा समय लौट आए। आते ही उन्हें खिला पिलाकर मैंने पढ़ने के लिए भेज दिया। रवि का वश चलता तो सारे करतब मुझे अभी करके दिखा देता, पर मेरा मूड देखकर चुपचाप कमरे में चला गया। मैं जानती थी कि दोनों अब किताब कॉपी खोलकर सामने रख लेंगे और छोटी मोटी शरारतें करते रहेंगे, पर मैंने ध्यान नहीं दिया। अम्मा, ठंड हो रही है, अब अंदर आ जाओ, मैंने बाहर जाकर कहा। मेरी शॉल ला दे, अम्मा ने उत्तर दिया। उनके साथ मैं अपनी भी शॉल लेती आई और वहीं बरामदे में अपना आसन जमा लिया। अम्मा का उदास चेहरा मुझसे देखा नहीं जा रहा था। उन्हें धीरज बंधाते हुए मैंने कहा, मुकुल के पैर में गोली लगी है अम्मा, उसमें इतना घबराने की कोई बात नहीं है। तुम तो बहुत जल्दी नर्वस हो जाती हो। नर्वस नहीं हूँ रे मैं, पर तब से बैठे बैठे यही सोच रही हूँ कि विधाता का यह कैसा अन्याय है। भाग्य मेरे ही पीछे हाथ धोकर क्यों पड़ा हुआ है। खैर, अब मेरे साथ जो कुछ हुआ था सो तो अब बीत ही गया समझो, पर कम से कम मेरी बच्चियों को तो सुख से रहने देता, मैं उसी में खुश हो लेती। पर तुम लोगों का सुख भी भाग्य से देखा न गया। मैंने सख्ती से अपने होंठ मीच लिए। देख तो बैठे बिठाए यह क्या हो गया। अम्मा का बिसूरना जारी था। अब इसकी कोई जरूरत थी? पुलिस की, आर्मी की नौकरी ऐसी ही होती है अम्मा। संकट तो उन पर दिन रात छाया ही रहता है। आने वाला हर दिन उनके लिए चुनौती होता है। उनकी बीवियों को हर प्रकार की खबर सुनने के लिए दिल मजबूत करके रखना होता है। इसीलिए मैं शुरू से ही इस संबंध के पक्ष में नहीं थी। पूनम बहुत भावुक लड़की है, दिन रात का यह तनाव उससे झेला नहीं जाएगा। किस्मत का फेर है बेटा, अम्मा ने उसांस भरकर कहा। पूनम बहुत भावुक है, इसलिए मुश्किल है।
और तुम्हारे साथ यह था कि तुम, योगेश कहता था कि एकदम भावना शून्य हो। मेरी बात छोड़ो अम्मा, वह अध्याय अब समाप्त हो चुका है, मैंने तलखी से कहा। अम्मा एकदम सिटपिटाकर चुप हो गईं। फिर थोड़ी देर बाद धीरे से बोली, उसका कुछ पता चला? किसका? योगेश का? उसके केस का क्या हुआ? मुझे कुछ भी मालूम नहीं है और ना मैंने कुछ मालूम करने का प्रयास ही किया है। मुझे तो तुम पर हैरत होती है अम्मा, जब लड़की सारे संबंध समाप्त कर चुकी है तब तुम्हें दामाद में इतनी दिलचस्पी क्यों है? वह सिर्फ मेरा दामाद नहीं था नीलू, मेरा बेटा भी था। तो अब यह दूसरा बेटा आया जाता है, चिंता मत करो। कौन? मुकुल? ना बेटे, मुकुल उसकी जगह नहीं ले सकता। भरे पूरे परिवार का लड़का है, दामाद की हैसियत से इस घर में आया था और उसी अदब से रहता है। वह क्या योगेश की तरह रसोई में आकर चाय मांगेगा? पकौड़ों की फरमाइश करेगा? बुखार में मेरा सिर दबाएगा? सब्जी लेने जाऊंगी तो क्या लड़ झगड़ कर मेरे हाथ से झोला छीनेगा? ना बेटे, बहुत फर्क होता है। लड़का और चीज है, दामाद और चीज। मन हुआ अम्मा से कहूं कि जिस योगेश की तुम बात कर रही हो वह पता नहीं कहाँ खो गया है अब तो, पर उनका सुखद भ्रम तोड़ना अच्छा नहीं लगा। बेटे का अभाव उनके जीवन में एक रिक्तता छोड़ गया है जिसे यहाँ वहां से भरने का प्रयास करती रहती हैं वे। हेडलाइट की तेज रोशनी हम लोगों की आंखों पर पड़ी और दूसरे ही क्षण मेजर साहब की नीली एम्बेसडर दरवाजे के सामने खड़ी थी। हम लोग हड़बड़ाए से उठ खड़े हुए। मैं कुर्सियां लाने के लिए अंदर दौड़ी गई और फिर खाली हाथ ही लौट आई। डर था कहीं पूनम नाराज न हो जाए कि उन लोगों को बरामदे में क्यों बिठा दिया। आजकल वह बहुत बारीकी से इन बातों को सोचती है, खासकर अपनी ननंद रानी के यहाँ से लौटते समय उसके दिमाग में उनका सजा संवरा ड्राइंग रूम छाया रहता है। मेजर साहब पूनम को छोड़ने के लिए खुद आए थे। आते ही उन्होंने बधाइयों की झड़ी लगा दी। माताजी मुबारक हो, आपके मुकुल को पाँच सौ रुपए का पुरस्कार मिला है। पुलिस पदक के लिए भी उसका नाम प्रपोज किया गया है। अच्छा, अम्मा ने अभिभूत स्वर में पूछा, क्या ट्रंकॉल लग गया था? हाँ जी, बड़ी देर बाद लाइन मिली, पर बात अच्छे से हो गई। उसके सीओ से ही बात हुई थी, बहुत तारीफ कर रहे थे। कह रहे थे लड़का होशियार भी है और बहादुर भी। सारी दबिश की प्लानिंग उसी की थी और वह कामयाब रही। कह रहे थे घुटने के नीचे और ऊपर दो गोलियां लगी थीं उसके, फिर भी वह मौके पर डटा रहा। फर्स्ट एड तो बहुत बाद में मिली।
अब तो तबीयत ठीक है? अम्मा ने चिंतायुक्त स्वर में पूछा। जी हाँ, आप लोगों की दुआ से ऑपरेशन सक्सेसफुल रहा। मैं और निशी कल सुबह लखनऊ जा रहे हैं उसे देखने। पूनम साथ जाना चाहे तो भेज दीजिए। फिर एक बार झुककर अम्मा को लंबा सा अभिवादन देकर मेजर साहब चले गए। उनके जाते ही पूनम अम्मा के गले से लग गई। मुझे लगा अब फिर रोना धोना शुरू हो जाएगा, पर वह खुशी से विह्वल हो रही थी। जानती हो अम्मा, ऑपरेशन के बाद जब होश में आए तो इन्होंने सबसे पहले मेरा नाम लिया। सीओ साहब पूछ रहे थे कि पूनम कौन है, उसी की पुकार हो रही है। मेजर साहब ने तो मुझसे बात करने के लिए भी कहा था, पर मुझसे बोला ही नहीं गया। और फिर एकदम अम्मा के गले में झूलकर लाड़ भरे अंदाज में कहने लगी, अम्मा हमें जाने दो ना कल उनके साथ, प्लीज। ओह, तू अंदर तो चल पहले, अम्मा ने किसी तरह अपने को छुड़ाते हुए कहा। उनका स्वर रूखा था। अभी सोने का उपक्रम कर ही रही थी कि दरवाजे पर हल्की दस्तक हुई। चौंक कर मैं उठ बैठी। नीलू सो गई क्या? बाहर खड़ी अम्मा फुसफुसा रही थी। दरवाजा बंद नहीं था, सिर्फ उड़का हुआ था। फिर भी मैंने उठकर उसे पूरा खोल दिया। अम्मा दबे पांव अंदर आईं, धीरे से दरवाजे में सांकल दी और मेरे बिस्तर पर आकर बैठ गईं। मन में सौ सौ शंकाओं का तूफान लिए मैं भी चुपचाप उनके पास आकर बैठ गई। नीलू, बड़ी देर बाद माँ का स्वर फूटा। क्या है? पूनम को कल लखनऊ भेज दूं? मुझसे क्यों पूछ रही हो? तो और किससे पूछूं? आसपास मेरा कोई और है भी? अम्मा का स्वर बिना बात के ऊंचा उठने लगा। मैंने बात को तूल देना अच्छा नहीं समझा और समझौते के लिहाज से कहा, भेज भी दो तो हर्ज क्या है? मेजर साहब और निशा दीदी साथ रहेंगी, चिंता की तो कोई बात ही नहीं है। जाने पहचाने लोग हैं और फिर उसके होने वाले रिश्तेदार हैं, हम लोगों से ज्यादा उसका ध्यान रखेंगे। चिंता पूनम की नहीं है मुझे। फिर सवाल यह है कि मेरा मतलब है कि पूनम को अगर हम भेज देते हैं तो उसका अर्थ यह होगा कि यह रिश्ता हमें स्वीकार है। सन्न रह गई मैं। तो क्या तुम्हें रिश्ता स्वीकार नहीं? अब नहीं है। लेकिन अम्मा, सगाई जो हो चुकी है। सगाइयां क्या कभी टूटती नहीं? मुझसे तो कोई जवाब नहीं देते बना। अम्मा ही बोली, अभी मेजर साहब ने क्या कहा, तूने सुना तो होगा। उसके पैर में दो गोलियां लगी हैं, पर ऑपरेशन ठीक हो गया है अम्मा।
उसका मतलब सिर्फ इतना है कि गोलियां निकल गई हैं, लेकिन अच्छा हो जाने पर वह अपने दोनों पैरों पर ठीक से खड़ा हो सकेगा। सब कुछ ठीक से जाने बिना मैं लड़की को एक कदम भी आगे नहीं रखने दूंगी। सच देखा जाए तो मैं स्वयं पूरी शाम यही सब कुछ सोच रही थी, पर अम्मा के मुंह से यही बात बड़ी अटपटी, बड़ी घिनौनी लगने लगी। मैंने कहा, अम्मा, यही दुर्घटना शादी के बाद भी तो हो सकती थी। तब तो वह होती और उसकी तकदीर, मुझे बीच में पड़ने की जरूरत ही नहीं थी। पर जानबूझकर तो मक्खी नहीं निकली जाती ना। पूनम ने भी तो कुछ सोचा ही होगा अम्मा, अब वह एकदम बच्ची तो नहीं है। कुछ सोचने समझने की स्थिति में वह है भी। वह तो एकदम मीराबाई बनी जा रही है। आवेश में इंसान अपना भला बुरा कुछ सोच थोड़े ही पाता है। उसके लिए सोचने का काम तो हम ही को करना पड़ेगा। एक दिन का सवाल तो है नहीं, जिंदगी भर का साथ है। जल्दबाजी में निर्णय लेने का परिणाम क्या होता है तूने देखा तो है। मैं अवाक होकर अम्मा का मुंह देखने लगी। इतने वर्षों में पहली बार उन्होंने अपने भावनाओं को अभिव्यक्ति दी थी, मेरे निर्णय को कोसा था और मैं समझती थी कि अम्मा ने योगेश के सारे अपराध क्षमा कर दिए। अम्मा की बातों ने पता नहीं कितनी पुरानी स्मृतियों को कुरेद दिया और कुछ क्षणों के लिए मैं विगत में खो गई। गिनती के उन क्षणों में अपना पूरा जीवन पुनः एक बार जी गई मैं। बीच वाले वर्षों में कुछ भी घटित हो गया हो, पर मैंने पाया कि अपने निर्णय के प्रति न तब मन में कोई शंका थी, न अब कोई पछतावा है। उस उम्र का आवेश कुछ ऐसा ही होता है। सोचने समझने के लिए तो मनुष्य को पूरा जीवन मिल जाता है, पर उसे अंतिम क्षण कभी-कभी ही मिलते हैं। इसी आवेश में मैंने योगेश का वरण किया था। इसी आवेग में सीमा ने उनका हाथ थामा था। उम्र की इसी नाजुक दहलीज पर आज पूनम खड़ी है। भावनाओं का यही अदम्य ज्वार उसके अंदर हिलोरें ले रहा है। किसी के लिए अपने को उत्सर्ग करने का आनंद उसे रोमांचित किए हुए है। उसके साथ न्याय नहीं होगा क्या? अम्मा, मैंने निर्णायक स्वर में कहा, पूनम को उन लोगों के साथ जाने दो। ऐसे कैसे जाने दूं? पहले ठीक से। तुम समझती क्यों नहीं अम्मा? मैंने खींच कर कहा। सोच विचार तो तुम बाद में भी कर सकती हो, पर यह दिन दोबारा लौट कर नहीं आएगा। आज मुकुल उसे व्याकुल होकर पुकार रहा है और वह भी जाने के लिए फड़फड़ा रही है। ऐसा संयोग क्या रोज रोज होता है? अक्सर तो यह होता है कि सामने वाला हमें पुकारता रह जाता है और हमें सुनने का भी अवकाश नहीं रहता। या फिर यह होता है कि हम साथ चलने के लिए आकुल रहते हैं, पर सामने वाले को ही हमारी जरूरत नहीं रहती। दोनों ही स्थितियां बहुत कष्टकर होती हैं अम्मा।
आज मुकुल को पूनम की ज़रूरत है, वह भी जाने के लिए व्यग्र है, तो उसे मत रोको। ऐसी सुनहरी घड़ियां जीवन में बार बार नहीं आती। पूनम के जीवन में भी फिर कभी यह संयोग न बना तो वह तुम्हें कभी क्षमा नहीं करेगी, कभी भी नहीं। कहते कहते हाँफ उठी मैं और भरभरा कर रो पड़ी। अम्मा ने अपने आंचल की कोर से हौले से मेरे आंसू सोख लिए, पर मेरे अंतस की पीड़ा उन तक पहुंची या नहीं कौन जाने। मनोरम शैली, मनोवैज्ञानिक मधुर स्पर्श और पारिवारिक संबंधों की मृदुल संवेदनशीलता से भरा यह उपन्यास आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर मेरे द्वारा सुनाई हुई कहानियाँ आपको अच्छी लगती हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें और अपने दोस्तों और परिचितों में शेयर भी करें। बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद।